नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, आज पूरे 150 महत्वपूर्ण प्रश्नों का पेपर एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग आपके लिए लेकर आया हूं। देखिएगा, इस महा merathan test में पूरे 150 प्रश्न आपको मिल रहे हैं और माइनस मार्किंग के सहित एक बटा तीन माइनस मार्किंग यहाँ पर की जाएगी प्रत्येक गलत प्रश्न के लिए। प्रश्न को सही करने पर एक नंबर प्राप्त किए आपको होगा और गलत करने पर एक बटा तीन नंबर कम होंगे। ईमानदारी से टेस्ट को हल करना, ईमानदारी से कमेंट करना। अगर आप 100 प्लस प्रश्न इसमें से कर देते हो, माइनस मार्किंग को आप एक तरफ कर दो साथियों, तो यकीन मानिएगा आपकी बहुत ही शानदार तैयारी थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती 2023 की चल रही है। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखेंगे साथियों, एक एक प्रश्न को पूरे 150 प्रश्नों को हम इस वीडियो के माध्यम से हल करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं पहले प्रश्न को। देखिएगा प्रश्न संख्या एक में क्या है आपके, राजस्थान के किस किले में इस्लामी संत मलिक शाह का मकबरा है? तारागढ़, रणथंभौर, चित्तौड़ और जालोर। तो इनमें से जिस किले में इस्लामी संत जो है मलिक शाह, इनका मकबरा जिस किले में स्थित है उस किले का चयन आपको पहले प्रश्न में करना है। और साथियों मलिक शाह का जो मकबरा है ये जालोर जिले में स्थित है, सॉरी जालोर के किले में स्थित है। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न नंबर एक का सही उत्तर होगा साथियों। देखो, कोई प्रश्न अगर बिल्कुल भी समझ में नहीं आता है तो उस प्रश्न को छोड़ देना, क्योंकि प्रश्न को गलत करोगे तो एक बटा तीन नंबर कम होंगे साथियों। बिल्कुल ईमानदारी से अपना आकलन करना इस वीडियो के माध्यम से, बिल्कुल ईमानदारी से साथियों। तो प्रश्न नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा दूसरे प्रश्न को, किस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्षता एवं अखंडता शब्द जोड़े गए? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी और बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी। तो मित्रों एक बात मैं आपको बता दूं, राजस्थान जीके के जितने भी प्रश्न आप यहां पर हल करने वाले हैं सभी प्रश्न मैंने राजस्थान अध्ययन की जो किताब है, गवर्नमेंट किताब जो है ना साथियों, राजस्थान अध्ययन की कक्षा छह से बारहवीं तक की, कक्षा छह से बारहवीं तक की किताबों से ही टोटल राजस्थान जीके के प्रश्न लिए गए हैं। मतलब ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां से प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपके बनने वाले हैं, क्योंकि राजस्थान अध्ययन की किताबों में से प्रश्न हर भर्ती में बनते हैं और इस भर्ती में भी बिल्कुल बनेंगे साथियों। तो दूसरे प्रश्न का आंसर दीजिएगा, कौन सा विकल्प आपके प्रश्न संख्या दो का सही उत्तर है? देखिए, जिसमें जिस संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता शब्द जोड़े गए, वो संविधान संशोधन था बयालीसवां संविधान संशोधन। कब हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन? उन्नीस सौ छिहत्तर को हुआ था साथियों। तो विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न संख्या दो का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न देखिएगा साथियों, प्रश्न नंबर तीन में आपसे क्या पूछा जा रहा है?
महमूद खिलजी प्रथम ने राजस्थान के किस किले में एक कोट का निर्माण करवाकर उसका नाम मुस्तफाबाद रखा था? लोहागढ़ किला, शेरगढ़ किला, गागरोन का किला और अचलगढ़ का किला। तो तीसरे प्रश्न का सही उत्तर बताइए मित्रों, प्रश्न संख्या तीन में कौन सा विकल्प आपका सही है? देखो, महमूद खिलजी प्रथम के द्वारा राजस्थान के जिस किले में एक कोट का निर्माण करवाकर उसका नाम क्या रख दिया गया? मुस्तफाबाद। उस किले का नाम है गागरोन का किला। साथियों, गागरोन का किला जिसको हम जल दुर्ग के नाम से भी जानते हैं, ये एक जल दुर्ग है और गागरोन का किला राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? झालावाड़ जिले में स्थित है। कौन से जिले में? झालावाड़ जिले में। तो थर्ड विकल्प आपके तीसरे प्रश्न का सही आंसर है। ये टेस्ट कल साथियों मैंने ऐप जो है study with PN Lodha, इस पर मैराथन टेस्ट नंबर पांच हल करवाया था और आज भी मैंने एसएसटी लेवल टू वाले जो हैं, जो reet mains एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं लेवल टू एसएसटी से, उनके लिए भी पूरे 150 प्रश्नों का जो पेपर है study with PN Lodha app पर 149 वाले कोर्स में अपलोड कर दिया है साथियों। और साथ ही लेवल टू में जो हिंदी वाले हैं, लेवल टू हिंदी का भी पूरे 150 प्रश्नों का जो एग्जाम पैटर्न के अनुसार टेस्ट है वो अपलोड कर दिया है साथियों। तो उसको भी इन आप ऐप पर जाकर के कोर्स को ज्वाइन करके इन टेस्टों को भी अटेंड कर सकते हैं और रेगुलर मैराथन टेस्ट यहाँ पर आयोजित करवाए जा रहे हैं। पिछले जो 190 टेस्ट अभी तक आप, आपको प्रोवाइड किए जा चुके हैं। अगर आप टेस्ट को इस सीरीज को ज्वाइन करते हो तो पिछले 190 टेस्ट भी आपको उपलब्ध हो जाएंगे साथियों। चलिए चौथे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे मित्रों। प्रश्न नंबर चार में क्या है? इनमें से अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैस है। अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैस कौन सी है? कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और सल्फर डाइऑक्साइड। तो इनमें से जो अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैस है उसका चयन आपको प्रश्न संख्या चार में करना है। और साथियों देखो, चौथे प्रश्न का आंसर देखें तो विकल्प नंबर जो चार है सल्फर डाइऑक्साइड, ये जो है ये अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैस मानी जाती है। विकल्प नंबर चार आपके चौथे प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर पांच की ओर बढ़ेंगे तो चलिए पांचवा प्रश्न देखेंगे। बाबू महाराज का मेला किस जिले में लगता है? धौलपुर जिले में, सवाई माधोपुर जिले में, भरतपुर जिले में और करौली जिले में। तो इनमें से जिस जिले में बाबू महाराज का मेला लगता है उस जिले का चयन आपको प्रश्न नंबर पांच में करना है। और मित्रों प्रश्न नंबर पांच का उत्तर देखते हैं तो विकल्प नंबर जो एक है आपके कौन सा जिला? धौलपुर जिला। बिल्कुल धौलपुर जिले में ही बाबू महाराज का मेला लगता है, जो राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है और जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है धौलपुर जिला, बिल्कुल वहीं पर बाबू महाराज का मेला लगता है। तो प्रथम विकल्प पांचवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर छह की ओर बढ़ेंगे। छठा प्रश्न देख लेते हैं साथियों। प्रश्न नंबर छह है, इनमें से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? मारवाड़ उत्सव जोधपुर, ऊंट महोत्सव बीकानेर, हाथी महोत्सव जयपुर और ब्रज महोत्सव अलवर। तो इनमें से जो जोड़ा आपको सही नहीं लग रहा है उसका चयन प्रश्न नंबर छह में करना है। और साथियों छठे प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। प्रश्न संख्या छह में कौन सा विकल्प सही रहेगा? आपके जो चौथा विकल्प है ब्रिज महोत्सव। ब्रिज महोत्सव अलवर में नहीं लगता है, ब्रिज महोत्सव का आयोजन भरतपुर जिले में किया जाता है साथियों। तो फिर ये जोड़ा सही नहीं है, इसलिए छठे प्रश्न का विकल्प नंबर चार सही है। मारवाड़ उत्सव कहाँ आयोजित होता है? जोधपुर में। ऊंट महोत्सव कहाँ? बीकानेर में। और हाथी महोत्सव कहाँ? जयपुर में। ये तीनों तो सही है चौथे विकल्प को छोड़कर, तो छठे प्रश्न का आंसर भी चौथा विकल्प ही रहेगा। प्रश्न नंबर सात की ओर बढ़ेंगे साथियों। तो प्रश्न नंबर सात है आपके, सुगंधा दशमी पर्व किसका है? जसनाथियों का है, जैनियों का है, विश्नोइयों का है या हिंदुओं का है? तो इनमें से देखो सुगंधा दशमी पर्व की बात की जा रही है और सुगंधा दशमी पर्व का संबंध इनमें से जिससे है वो कौन से विकल्प में दिया हुआ है साथियों? विकल्प नंबर दो में दिया हुआ है। सुगंधा दशमी पर्व जैनियों का है भाई। किनके द्वारा मनाया जाता है सुगंधा दशमी पर्व? जैनियों के द्वारा। तो सेकंड विकल्प आपके प्रश्न नंबर सात का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या आठ की ओर। साथियों प्रश्न नंबर आठ है आपके, इनमें से कौन सा स्थान ब्लैक पोट्री के नाम से प्रसिद्ध है? सवाई माधोपुर, उदयपुर, बांसवाड़ा और चित्तौड़। तो इनमें से जो ब्लैक पोट्री के नाम से प्रसिद्ध है जो स्थान, उस स्थान का चयन आपको प्रश्न नंबर आठ में करना है। मित्रों आठवें प्रश्न का सही उत्तर देखें तो विकल्प नंबर जो आपके एक है सवाई माधोपुर, ये बिल्कुल आपका सही आंसर होगा। देखिएगा इनमें से ब्लैक पोट्री के नाम से कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? सवाई माधोपुर। वैसे तो ब्लैक पोट्री के लिए साथियों कोटा प्रसिद्ध है। कौन सा? कोटा प्रसिद्ध है, लेकिन है कोटा ऑप्शन में नहीं है तो फिर हम किसको सही करेंगे? सवाई माधोपुर को सही करेंगे, क्योंकि कोटा के अलावा ब्लैक पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? सवाई माधोपुर की भी प्रसिद्ध है। इसी वजह से प्रश्न आठ में आपके विकल्प नंबर एक सही होगा साथियों। प्रश्न संख्या नौ की ओर बढ़ते हैं। चलिए नौवां प्रश्न देखेंगे। भरत, सूप, हुरमजी, आरी, यह इनका संबंध किससे है? ये किससे संबंधित है? कढ़ाई व पेचवर्क से, ब्लू पोट्री से, पीतल व नक्काशी से और गलीचा व दरी से। तो प्रश्न संख्या नौ का उत्तर बताओ मित्रों, प्रश्न नंबर नौ में कौन सा विकल्प सही रहेगा आपके? देखो बात की जा रही है भरत, सूप, हुरमजी और आरी की। साथियों इनका जो संबंध है, इनका संबंध कढ़ाई और पेचवर्क से है भाई। किससे है? कढ़ाई और पेचवर्क से। तो आठवें प्रश्न में, सॉरी नौवें प्रश्न में आपके जो विकल्प नंबर एक है ये आपका सही उत्तर होगा साथियों। दसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दस में क्या है? मारवाड़ शैली में निर्मित रागमाला चित्रावली 1623 ईस्वी का चित्रांकन किसने किया? मीर बख्श ने, साहिब राम ने, पुंडरिक ने और वीर जी ने। तो दसवें प्रश्न का उत्तर बताओ साथियों, प्रश्न नंबर दस में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो एक चित्रावली है जिसका नाम है रागमाला, 1623 ईस्वी में इसका चित्रांकन किया गया, लेकिन बात यह है कि किसके द्वारा किया गया और कौन सी शैली में यह निर्मित है? मारवाड़ शैली में साथियों। तो दसवें प्रश्न का आंसर देखें, आपके प्रश्न नंबर दस में जो सही उत्तर है वो चौथा विकल्प सही रहेगा, वीर जी के द्वारा साथियों इसका चित्रांकन किया गया था। फोर्थ विकल्प आपके दसवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर बढ़ेंगे साथियों। ग्यारहवें प्रश्न में क्या है?
राजस्थान की लोक कला में प्रचलित हीड़ क्या है? मिट्टी का बना हुआ एक पात्र है, मिट्टी के बने कलात्मक घोड़े है, महिला व पुरुषों का विशिष्ट लोक श्रृंगार है और हाथी दांत की पटरी पर बना चित्र है। तो हीड़ का अर्थ आपको प्रश्न नंबर 11 में बताना है। मित्रों ग्यारहवें प्रश्न में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? आंसर देख लेते हैं ग्यारहवें प्रश्न का। तो देखो राजस्थान की लोक कला में प्रचलित जो हीड़ है ये मिट्टी का बना हुआ एक पात्र है। क्या है ये? एक मिट्टी के बना हुआ, मिट्टी का बना हुआ एक पात्र जिसको हीड़ कहा जाता है। विकल्प एक आपके ग्यारहवें प्रश्न का सही उत्तर है मित्रों। प्रश्न नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए बारहवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर बारह, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ है रेण में, गलियाकोट में, नारायणा में और सलेमाबाद में। तो इनमें से निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ जिस स्थान पर स्थित है उस स्थान का चयन आपको प्रश्न नंबर बारह में करना है। साथियों बारहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिएगा निम्बार्क संप्रदाय की जो प्रमुख, प्रमुख पीठ है ये सलेमाबाद में स्थित है। कहां पर स्थित है? सलेमाबाद में। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न नंबर बारह का सही आंसर होगा साथियों। प्रश्न नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए तेरहवां प्रश्न देखेंगे। केसरिया बालम आओ नी पधारो मारे देश को अल्लाह जिल्ला बाई ने उन्नीस सौ बयासी में पद्मश्री इनको मिला था। ए, ने किस राग में गाया? मेघ राग में, पीलू राग में, मांड राग में और भोपाली राग में। तो देखो ए, आपने जरूर सुना होगा केसरिया बालम आओ नी पधारो मारे देश, जिसका गायन किसके द्वारा किया गया था? अल्लाह जिल्ला बाई के द्वारा किया गया था और इस गायन के कारण इनको उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। साथियों बात यहाँ पर की जा रही है कि किस राग में इसको गाया था, तो भाई इन्होंने इस राग, इसको मांड राग में गाया था। कौन से राग में गाया था? मांड राग में। विकल्प तीन आपके तेरहवें प्रश्न का सही उत्तर है साथियों। प्रश्न संख्या चौदह की ओर बढ़ते हैं। तो चौदहवां प्रश्न देखेंगे। भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे महिला एवं पुरुष साथ साथ मिलकर गाते हैं, सूपणा, जोरावा, हमसीड़ो और सूलिया। चौदहवें प्रश्न का सही उत्तर बताइए मित्रों। प्रश्न नंबर चौदह में देखो भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत पूछा गया है और भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे महिला और पुरुष मिलकर साथ साथ में गाते हैं वो इनमें से कौन सा लोकगीत है? हमसीड़ो। कौन सा लोकगीत का नाम क्या है साथियों? हमसीड़ो। हमसीड़ो लोकगीत को भील पुरुष और महिला साथ साथ गाते हैं। अतः थर्ड विकल्प आपके चौदहवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर बढ़ेंगे साथियों। तो पंद्रहवां प्रश्न देखेंगे। गोल्डन फाइबर के नाम से जाना जाता है अश्वगंधा को, सन को, कपास को और जूट को। तो भाई ये फसलों के नाम दे रखे हैं। अब आपको ये देखना है कि गोल्डन फाइबर के नाम से इनमें से किसको जाना जाता है। प्रश्न पंद्रह का सही उत्तर बताइए। पंद्रहवें प्रश्न में कौन सा विकल्प सही रहेगा? देखो गोल्डन फाइबर, अश्वगंधा, सन, कपास या जूट। तो प्रश्न संख्या पंद्रह का आंसर देखें कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा साथियों। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न नंबर पंद्रह का सही उत्तर रहेगा। जूट को ही गोल्डन फाइबर के नाम से जाना जाता है। चलिए प्रश्न नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। सोलहवां प्रश्न है, किस, किसे हटाने के लिए महाभियोग नहीं लगाया जाता है? राष्ट्रपति को, नियंत्रक व महालेखा परीक्षक को, राज्यपाल को और इनमें से कोई नहीं। तो मैंने आपको क्या बोल रखा है कि कोई नहीं आपका आंसर नहीं होता है। जिसको हटाने के लिए महाभियोग नहीं लगाया जाता है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 16 में करना है। और मित्रों सोलहवें प्रश्न का आंसर देखें तो विकल्प नंबर तीन आपके राज्यपाल जो है ये आपका आंसर होगा, क्योंकि राज्यपाल तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने वक्त पर बना रहता है, तो इसको इस पर इनको हटाने के लिए महाभियोग लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। थर्ड विकल्प ही सोलहवें प्रश्न का सही उत्तर है। साथियों प्रश्न नंबर सत्रह को देख लेते हैं। देखिएगा सत्रहवें प्रश्न को, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? खीवण महिलाओं के नाक का आभूषण, खींच महिलाओं के सिर का आभूषण, कांटा महिलाओं के नाक का आभूषण और कातरियो महिलाओं के कान का आभूषण। तो इनमें से जो आपको सुमेलित नहीं लगता है प्रश्न नंबर सत्रह में उसका चयन करना है। आंसर देख लेते हैं। देखिए कातरियो जो है साथियों महिलाओं का कान का आभूषण ये नहीं है, बाकी ये जो तीनों हैं, खीवण क्या है महिलाओं के नाक का आभूषण है, खींच क्या है ये महिलाओं के सिर का आभूषण है और कांटा क्या है ये भी महिलाएं महिलाएं जो है अपनी नाक में धारण करती है साथियों। तो फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न नंबर सत्रह का सही उत्तर है क्योंकि ये सुमेलित नहीं है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर अट्ठारह की ओर। देखिएगा प्रश्न नंबर अट्ठारह को, दादू पंथ का साहित्य किस भाषा में है? ढूंढाड़ी में, बांगड़ी में, मेवाती में और मारवाड़ी में। तो साथियों प्रश्न नंबर अट्ठारह का सही उत्तर बताइए। अठारहवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो प्रश्न नंबर अट्ठारह का आंसर देखें तो जो दादू पंथ का साहित्य है ये किस भाषा में लिखा हुआ है साथियों? ढूंढाड़ी भाषा में लिखा हुआ है। विकल्प नंबर एक जो है आपके प्रश्न नंबर अट्ठारह का सही उत्तर है। बढ़ेंगे प्रश्न संख्या उन्नीस की ओर। साथियों प्रश्न नंबर उन्नीस है आपके, किस छावनी के सैनिकों ने 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को चलो दिल्ली मारो फिरंगी नारे के साथ बगावत की थी? नीमच के सैनिकों ने, नसीराबाद के सैनिकों ने, मेरठ के सैनिकों ने या एरिनपुरा के सैनिकों ने? तो इनमें से जिस छावनी के सैनिकों के द्वारा कब बगावत कब की गई? 21 अगस्त सन अठारह सौ सत्तावन को। और क्या नारा दिया था साथियों? चलो दिल्ली मारो फिरंगी। तो ये जो नारा दिया गया इस तारीख को जो बगावत की गई, ये जिस छावनी के सैनिकों के द्वारा ये कार्य किया गया था वो कहाँ के सैनिक थे? एरिनपुरा के सैनिक थे वो। तो उन्नीसवें प्रश्न में आपके जो चौथा विकल्प है आपका सही आंसर है। प्रश्न नंबर बीस को देख लेते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर बीस को, नसीराबाद छावनी को लूटने वाला राजपूत सरदार कौन था? डूंगर सिंह, झुंझार सिंह, किशन सिंह और अनार सिंह। तो इनमें से उस राजपूत सरदार का नाम आपको बताना है जिसने नसीराबाद छावनी को लूटा था साथियों। बीसवें प्रश्न का उत्तर बताइए, प्रश्न नंबर बीस में कौन सा विकल्प सही है? तो जिस राजपूत सरदार ने नसीराबाद छावनी को लूटा था उनका नाम था डूंगर सिंह। क्या नाम था उनका? डूंगर सिंह। विकल्प एक आपके प्रश्न बीस का सही आंसर है मित्रों। प्रश्न नंबर इक्कीस की ओर बढ़ेंगे। देखिएगा इक्कीसवें प्रश्न को, किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी कहा है? के जी ओझा ने, दशरथ शर्मा ने, श्यामदास ने और दयाराम साहनी ने। तो 21 में बताओ भाई कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? देखो कि भाई कालीबंगा क्या है? सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी। ये कथन जिस इतिहासकार ने कहा है उस इतिहासकार का नाम आपको 21 में बताना है। और मित्रों 21 का सही आंसर क्या रहेगा आपके? विकल्प नंबर दो। यहाँ पर दशरथ शर्मा के द्वारा ही कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी कहा गया है। तो विकल्प नंबर दो जो है आपके 21 का सही उत्तर है। बढ़ेंगे मित्रों प्रश्न नंबर 22 की तरफ। बाईसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है? राजस्थान में अशोक का अभिलेख मौर्य सभ्यता कहां से प्राप्त हुआ है? बेराट से, आहड़ से, बरनाला से और बुचकला से। तो बाईसवें प्रश्न का उत्तर बताओ, प्रश्न नंबर 22 में कौन सा विकल्प आपको सही लग रहा है? राजस्थान में अशोक का अभिलेख जहां से प्राप्त हुआ है उसका चयन आपको बाईसवें प्रश्न में करना है। और मित्रों बाईसवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 22 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो राजस्थान में अशोक का जो अभिलेख है ये बेराट से प्राप्त हुआ है भाई। बेराट कहां पर पड़ता है आपके? बेराट जयपुर में पड़ता है, ठीक है। तो विकल्प नंबर आपके जो एक है प्रश्न नंबर 22 का सही उत्तर है साथियों। प्रश्न संख्या 23 की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तेईस है मित्रों आपके, इनमें से किस राजस्थानी ग्रंथ में अलाउद्दीन खिलजी की जालोर विजय का विवरण मिलता है? खुमान रासो में, कानर्दे प्रबंध में, अचलदास खींची वचनिका में और विरुद्ध छिहत्तरी में। तो इनमें से जिस राजस्थानी ग्रंथ में किसका विवरण मिलता है? अलाउद्दीन खिलजी की जालोर विजय का, कि अलाउद्दीन खिलजी ने जा, जालोर को जीता था, उसका जो विवरण है किस राजस्थानी ग्रंथ में मिलता है साथियों? तो 23 का आंसर देख लेते हैं। आपके जो विकल्प नंबर दो है कानर्दे प्रबंध में ही अलाउद्दीन खिलजी की जालोर विजय का विवरण मिलता है। सेकंड विकल्प आपके तेईसवें प्रश्न का सही उत्तर है मित्रों। प्रश्न नंबर चौबीस की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए चौबीसवां प्रश्न देख लेंगे। 24 क्या है आपके? सारंगपुर युद्ध चौदह ईस्वी में किन राज्यों के मध्य हुआ? मेवाड़ मालवा, मेवाड़ मारवाड़, गुजरात मारवाड़ और मेवाड़ चंदेल। तो इनमें से सारंगपुर युद्ध जो चौदह ईस्वी में हुआ था वो किन राज्यों के मध्य लड़ा गया था साथियों? चौबीसवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। तो देखिएगा कब हुआ था सारंगपुर का युद्ध? चौदह ईस्वी में, और किन राज्यों के मध्य लड़ा गया था? मेवाड़ और मालवा के बीच में। प्रथम विकल्प आपके 24 का सही उत्तर है। 25 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 25 में क्या है आपके? गिरी सुमेल युद्ध पंद्रह ईस्वी में जो हुआ था इसमें कौन सेनानायक मारे गए थे? जयमल व फत्ता, गोरा व बादल, आला व उदल और जेता व कुपा। तो देखो गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था सन पंद्रह ईस्वी में, इसमें जो सेना नायक मारे गए थे वो इनमें से कौन है साथियों? प्रश्न नंबर 25 का उत्तर बताइए। 25वें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? तो देखो गिरी सुमेल के युद्ध में कौन सेना नायक मारे गए थे? जेता व कुपा मारे गए थे। फोर्थ विकल्प जो है आपके 25 का सही आंसर है साथियों। 26 की ओर बढ़ते हैं।
साथियों, प्रश्न नंबर 26 में क्या है? निम्न घटनाओं का कालक्रम क्या है? डाबड़ा कांड, नीमूचाना कांड, चंडावल कांड और मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड। विकल्प है पहला एक दो तीन चार, बी है एक चार तीन दो, सी है चार तीन दो एक और डी है चार दो तीन एक। तो निम्न घटनाओं का कालक्रम पूछा गया है और घटनाओं का जो कालक्रम है तो इनमें से सबसे पहले कौन सी घटना हुई थी ये आपको ये बताना है। देखो छब्बीसवें प्रश्न में देखो कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा, तो भाई सबसे पहले इनमें से मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड हुआ था, तो चौथा यहाँ भी है और चौथा यहाँ ए और बी तो गलत हो गया। फिर इसके बाद में कौन सा हुआ था साथियों? नीमूचाना, फिर इसके बाद चंडावल और इसके बाद में डाबड़ा। तो मतलब चौथा विकल्प आपके 26 का सही उत्तर है। चलिए 27 की ओर बढ़ेंगे। ठीक है साथियों, 27 को इनमें से किसने मेव किसान आंदोलन का नेतृत्व किया? बख्तार खान ने, अशफाक उल्ला खान ने, यासीन खान ने या मुकरब खान ने? तो इनमें से जिसके द्वारा मेव किसान आंदोलन का नेतृत्व किया गया उनका नाम आपको प्रश्न नंबर 27 में बताना है। मित्रों आंसर देखें 27वें का, तो मेव किसान आंदोलन का नेतृत्व अशफाक उल्ला खां के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? नहीं, अशफाक उल्ला खां, सॉरी, यासीन खां के द्वारा मेव किसान आंदोलन का नेतृत्व किया गया था। विकल्प नंबर आपके जो तीन है 27 का सही उत्तर है। 28 की ओर बढ़ेंगे साथियों। अट्ठाईसवां प्रश्न देख लेते हैं। राजस्थान में प्रथम पोक्सो कोर्ट 10 जुलाई 2017 किस जिले में स्थापित की गई? जयपुर जिले में, जोधपुर जिले में, कोटा जिले में और अजमेर जिले में। तो 28वें प्रश्न का सही उत्तर बताइए साथियों। राजस्थान की प्रथम पोक्सो कोर्ट जो है कब स्थापित की गई थी? 10 जुलाई 2017 को। लेकिन बात यह पूछी जा रही है कि कहां पर स्थापित की गई थी, तो इसकी स्थापना की गई थी जयपुर में। कौन से जिले में की गई थी मित्रों? जयपुर जिले में। विकल्प एक ट्वेंटी, ट्वेंटी एट का सही आंसर है। 29 की ओर बढ़ेंगे तो 29 में है जयपुर को गुलाबी रंग से किसने रंगवाया? ईश्वरी सिंह ने, माधव सिंह ने, सवाई राम सिंह द्वितीय ने और सवाई जय सिंह ने। तो इनमें से जिसके द्वारा जयपुर को गुलाबी रंग से रंगवाया गया उस शासक का नाम उनतीसवें प्रश्न में बताना है। मित्रों जयपुर को गुलाबी रंग से किसने रंगवाया था? सवाई राम सिंह द्वितीय ने। किसने रंगवाया था? सवाई राम सिंह द्वितीय ने। विकल्प नंबर तीन आपके उनतीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। तीसवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर तीस में क्या है? इनमें से किस स्थान को हल्दी घाटी के युद्ध के बाद राणा प्रताप ने अपनी राजधानी बनाया? गोगुंदा को, कोलिहारी को, चावंड को और कुंभलगढ़ को। तो भाई कल इस क्वेश्चन पे रिपोर्ट भी आई थी कि भाई हल्दी घाटी के युद्ध के बाद राणा प्रताप ने अपनी राजधानी कुंभलगढ़ को बनाई थी। तो ऐसा नहीं है साथियों, कुंभलगढ़ को नहीं बनाया गया था। हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था, मैंने आंसर भी कल वाले, कल जो ये टेस्ट मैंने डाला था चावंडी बताया था, और बिल्कुल चावंड को ही हल्दी घाटी के युद्ध के बाद राणा प्रताप के द्वारा राजधानी बनाई गई थी। अगर आपने कुंभलगढ़ पर रखा है तो फिर वो क्या है, गलत है साथियों, ऐसा नहीं है, बिल्कुल चावंड ही आपका सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 31 की ओर बढ़ेंगे साथियों। इकतीसवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 31 में क्या है आपके, बिजोलिया किसान आंदोलन को गांधी जी ने आशीर्वाद कब दिया? 1920 दिल्ली अधिवेशन में, 1920 नागपुर अधिवेशन में, 1920 अहमदाबाद अधिवेशन में और 1920 बंबई अधिवेशन में। तो ये तो क्लियर है कि जो बिजोलिया किसान आंदोलन यहाँ पर चल रहा था राजस्थान में, इसको गांधी जी के द्वारा आशीर्वाद 1920 में दिया गया, लेकिन कौन से अधिवेशन में दिया गया था? तो भाई उस अधिवेशन का नाम है नागपुर अधिवेशन। कौन सा अधिवेशन था वो? नागपुर अधिवेशन जो 1920 में हुआ था, इसी में गांधी जी ने अपना एक तरह से आशीर्वाद का मतलब समर्थन देना, ठीक है ना। तो विकल्प नंबर दो आपके इकतीसवें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। प्रश्न नंबर बत्तीस की ओर बढ़ेंगे। बत्तीसवें प्रश्न में है, बूंदी जिले में स्थित पहाड़ियों को कहते हैं गिरवा, मगरा, डोरा पर्वत और आड़ा वाला पर्वत। तो इनमें से बूंदी जिले में जो स्थित पहाड़ियां हैं इनको जिस नाम से जाना जाता है वो नाम आपको बत्तीसवें प्रश्न में बताना है। और साथियों बत्तीसवें प्रश्न का आंसर रहेगा आपके विकल्प नंबर चार, आड़ा वाला पर्वत इन पहाड़ियों को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आड़ा वाला पर्वत इनको कहा जाता है। तो फोर्थ विकल्प बत्तीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर तैंतीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। तैंतीसवें प्रश्न में क्या है देख लेते हैं। राजस्थान पर्यटन नीति 2020 कब लागू की गई? 9 सितंबर 2020 को, 9 अक्टूबर 2020 को, 9 नवंबर 2020 को और 9 दिसंबर 2020 को। तो इनमें से राजस्थान पर्यटन नीति 2020 की बात की जा रही है, इसको कब लागू किया गया साथियों? इसको लागू किया गया था 9 सितंबर 2020 को। कब लागू किया गया था इसको? 9 सितंबर 2020 को इसको लागू किया गया था। किसको? राजस्थान पर्यटन नीति 2020 को। तो विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न नंबर तैंतीस का सही उत्तर है। चौंतीसवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर चौंतीस, राजस्थान में सर्वप्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया? बीकानेर में, जयपुर में, उदयपुर में और जोधपुर में। चौंतीसवें प्रश्न का सही उत्तर बताइए। देखो ये कृषि विश्वविद्यालय वाला प्रश्न जरूर थोड़ा कंफ्यूज कर रहा है, हालांकि बुक में तो उदयपुर दे रखा था, लेकिन जब इसको इस पर भी रिपोर्ट आई थी, ठीक है ना, अभी तो एक भी क्वेश्चन एक पे रिपोर्ट आई थी लेकिन वो गलत रिपोर्ट थी वो, लेकिन इस क्वेश्चन पे जो रिपोर्ट आई है कि राजस्थान में सर्वप्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया, तो भाई बीकानेर, जयपुर, उदयपुर, जोधपुर, इनमें से आपका जो आंसर रहेगा, वैसे तो मैंने जो कल जो टेस्ट डाला था उसमें उदयपुर बताया था, लेकिन इसका सही आंसर बीकानेर है शायद, ठीक है ना। बाकी इस प्रश्न को थोड़ा और कंफर्म कर लेंगे एक बार और, हालांकि अब मैं इस प्रश्न का आंसर आपको बीकानेर बता रहा हूं साथियों। एक प्रश्न में चेंजेस किया गया है, एक प्रश्न में टाइपिंग मिस्टेक हुई थी वो, तो टाइपिंग मिस्टेक क्या, खैर बुक में तो दे रखा है उदयपुर, बट इसका सही आंसर बीकानेर है, मैंने इसको सर्च भी किया था अच्छे से। तो प्रथम विकल्प में जाऊंगा चौंतीसवें प्रश्न पर, प्रश्न नंबर पैंतीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। पैंतीसवां प्रश्न देख लेते हैं, हालांकि इस प्रश्न को वापस से रीचेक करेंगे साथियों। पैंतीसवां प्रश्न है, राजस्थान का रेल नेटवर्क किस जोन में आता है? मध्य रेलवे, उत्तर रेलवे, पश्चिम रेलवे और उत्तर पश्चिम रेलवे। तो राजस्थान का जो रेल नेटवर्क है ये जिस जोन में आता है वो जोन कौन सा है? भाई ऐसा है, राजस्थान का जो रेल नेटवर्क है ये उत्तर पश्चिमी रेलवे के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? उत्तर पश्चिम रेलवे के अंतर्गत ये आता है। विकल्प नंबर आपके चार पैंतीसवें प्रश्न का सही उत्तर है मित्रों। प्रश्न नंबर छत्तीस की ओर बढ़ेंगे, तो चलिए छत्तीसवां प्रश्न देखेंगे।
36 है, हवाई अड्डा व शहर सुमेलित नहीं है। महाराणा प्रताप हवाई अड्डा उदयपुर, नाल हवाई अड्डा बीकानेर, सूरतगढ़ हवाई अड्डा जोधपुर और कोटा हवाई अड्डा कोटा। तो भाई कोटा हवाई अड्डा तो कोटा में ही रहेगा, तो इसको तो आप हटा दो। महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है साथियों? उदयपुर में स्थित है। नाल हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? बीकानेर में स्थित है। लेकिन सूरतगढ़ हवाई अड्डा जोधपुर में स्थित नहीं है। तो विकल्प नंबर तीन आपके छत्तीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर सैंतीस की ओर। साथियों प्रश्न नंबर थर्टी सेवन है आपके, राजस्थान के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? माणिक्यलाल वर्मा को, गोकुलभाई भट्ट को, अर्जुनलाल सेठी को या विजय सिंह पथिक को? तो इनमें से राजस्थान के गांधी के रूप में जिनको जाना जाता है उनका चयन आपको थर्टी सेवन में करना है। और मित्रों सैंतीसवें प्रश्न का आंसर देखें तो विकल्प नंबर कौन सा सही रहेगा? दूसरा जो विकल्प है आपके गोकुल भाई भट्ट। किनको जाना जाता है राजस्थान के गांधी के रूप में? गोकुल भाई भट्ट को जाना जाता है। विकल्प नंबर दो आपके थर्टी सेवन का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर थर्टी एट की तरफ। साथियों प्रश्न नंबर अड़तीस है आपके 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है 25.5 प्रतिशत, चौबीस पॉइंट चार प्रतिशत, चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत और 25.7 प्रतिशत। तो अड़तीसवें प्रश्न का सही उत्तर बताइए साथियों, प्रश्न नंबर अड़तीस में कौन सा विकल्प आपका सही है? देखो 2011 की जो जनगणना हुई थी इसके अनुसार राजस्थान की नगरीय जनसंख्या, भाई ग्रामीण जनसंख्या राजस्थान में बहुत ज्यादा है, क्योंकि राजस्थान की जो अर्थव्यवस्था कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है। कृषि आधारित अर्थव्यवस्था क्यों है? क्योंकि अधिकतर जनसंख्या कृषि पर निर्भर करती है, मतलब कृषि आधारित जो जनसंख्या है वो बहुत ज्यादा ग्रामीण, कृषि मतलब ग्रामीण क्षेत्र में। तो भाई नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत पूछा गया है साथियों, और नगरीय जनसंख्या का जो प्रतिशत है 2011 की जनगणना के अनुसार वो है चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत। तीसरा विकल्प आपके अड़तीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे इस मित्रों प्रश्न नंबर उनचालीस की तरफ। आपके उनचालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा समतल उच्च मैदान हेरोन महोदय द्वारा तृतीय पेनी प्लेन के रूप में पहचाना गया? मेवाड़ मैदान, छप्पन का मैदान, मालपुरा करौली मैदान और बनास मैदान। तो इनमें से आपको किसके अनुसार बताना है? हेरोन महोदय के अनुसार जो समतल उच्च मैदान तृतीय पेनी प्लेन के रूप में पहचाना गया उसका चयन आपको 39 में करना है। और मित्रों उनचालीसवें प्रश्न का आंसर देखें तो प्रश्न संख्या उनचालीस में जो सही उत्तर है वो आपके तीसरा विकल्प सही रहेगा, जो मालपुरा कलो-, करौली मैदान है इसको ही हेरोन महोदय के द्वारा तृतीय पेनी प्लेन के रूप में पहचाना गया है। तो 39 में आपके थर्ड विकल्प सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 40 की ओर। चालीसवां प्रश्न देखेंगे, राजस्थान में भूरी मिट्टी का प्रसार क्षेत्र है। बनास नदी का प्रवाह क्षेत्र, राजस्थान का दक्षिणी भाग, हाड़ौती का पठार और अरावली के दोनों तरफ। तो भाई इनमें से भूरी मिट्टी का प्रसार हाड़ौती पठार में तो नहीं है, हाड़ौती पठार में तो मध्यम काली मिट्टी या काली मिट्टी पाई जाती है साथियों। अगर हम बात करें तो भूरी मिट्टी का जो प्रसार क्षेत्र है ये बनास नदी का प्रवाह क्षेत्र में आती है। किसमें आती है? बनास नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है इसमें जो मिट्टी है इसका, इसमें ही साथियों भूरी मिट्टी का प्रसार है। विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न नंबर चालीस का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर इकतालीस की ओर बढ़ेंगे मित्रों, तो चलिए इकतालीस।
साथियों प्रश्न नंबर इकतालीस है आपके, राजस्थान के किस प्राचीन क्षेत्र से शैल चित्रकला के प्रमाण मिले हैं? बेराट से, आहड़ से, कालीबंगा से और गणेश्वर से। तो इनमें से जहां से जिस प्राचीन क्षेत्र से शैल चित्रकला के प्रमाण मिले हैं उस क्षेत्र का चयन इकतालीसवें प्रश्न में करना है। और प्रश्न नंबर इकतालीस में जो सही उत्तर है वो कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा साथियों? तो विकल्प नंबर जो एक है बेराट, बिल्कुल बेराट से ही प्राचीन जो है शैल चित्रकला के प्रमाण मिले हैं। विकल्प नंबर एक आपके इकतालीसवें प्रश्न का सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर बयालीस को देख लेते हैं। चलिए बयालीसवां प्रश्न क्या है आपके, राजस्थान का पहला सौर ऊर्जा पार्क किस जिले में स्थापित किया गया है? जैसलमेर में, बाड़मेर में, जोधपुर में और नागौर में। क्या पूछा गया है? पहला सौर ऊर्जा पार्क। और राजस्थान में अगर हम बात करें पहले सौर ऊर्जा पार्क की, तो इसकी स्थापना जोधपुर जिले में की गई है। कौन से जिले में की गई है साथियों? जोधपुर जिले में। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न नंबर बयालीस का सही आंसर है साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे मित्रों प्रश्न नंबर तियालीस की ओर।
देखिएगा प्रश्न नंबर तियालीस को सुमेलित कीजिए। सूची एक में संघ दे रखे हैं और सूची दो में प्रधानमंत्री। तो देखो ए में मत्स्य संघ, ब में राजस्थान संघ, स में संयुक्त राजस्थान और द में वृहत राजस्थान। इधर सूची दो में गोकुल लाल असावा, शोभाराम कुमावत, हीरालाल शास्त्री और माणिक्यलाल वर्मा। अब इनका मिलान आपको करना है कि कौन इनमें से कौन से संघ के प्रधानमंत्री थे। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने कूट भी है साथियों ए ब स द के रूप में। यहाँ पर ये चार विकल्प देख लीजिए। यहाँ पर आपके ये तो ए, ये आपके ब है, ये आपके स है और ये आपके द है। ये टाइपिंग में थोड़ा इधर रह गया है। देखो ये पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा कौन सा विकल्प आपके प्रश्न नंबर 43 में सही रहेगा साथियों। तो 43 का आंसर देखें तो मित्रों ए में आपके दूसरा विकल्प रहेगा। ए में तो कौन सा रहेगा? दूसरा विकल्प रहेगा। मतलब मत्स्य संघ के जो प्रधानमंत्री थे ये कौन थे? शोभाराम कुमावत थे। जबकि अगर हम बात करें तो ब में आपके पहला विकल्प रहेगा। ब में आपके राजस्थान संघ के जो प्रधानमंत्री थे ये कौन थे? गोकुललाल असावा थे साथियों। जबकि से में अगर हम देखें तो से में चौथा और द में तीसरा, से में आपके चौथा और द में तीसरा। इस प्रकार आपके साथियों जो तीसरा विकल्प है। 43 का बिल्कुल सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 44 की तरफ बढ़ते हैं। देखिएगा चौवालीसवें प्रश्न को, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? कपास, विरनार, गेहूं, माही धवल, चावल, मोह सुगंधरा, मक्का, माही कंचन। अब देखो इस प्रश्न पर भी रिपोर्ट आई थी कि भाई इस प्रश्न में भी कहीं ना कहीं कोई त्रुटि है या आंसर गलत है। तो मैं आपको बता दूं कि भाई जो गेहूं है, चावल है, मक्का है और कपास है, ये फसलों के नाम, और इधर ये किसमें दे रखी है, इनकी क्या दे रखी है, किसमें दे रखी है साथियों। और अगर हम बात करें तो ये माही धवल और माही कंचन ये मक्का की किस्में, गेहूं की किस्में नहीं है। माही कंचन मक्का की है, मोह सुगंधरा चावल की है, कपास की विरनार है, लेकिन माही धवल भी मक्का की है, गेहूं की थोड़ी है ये, तो इसमें रिपोर्ट करने वाली कोई बात ही नहीं थी। तो मतलब विकल्प नंबर दो आपके प्रश्न नंबर चौवालीस का सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर पैंतालीस की तरफ। पैंतालीसवां प्रश्न देखेंगे आपके फोर्टी फाइव में है। देखिएगा पैंतालीसवें प्रश्न को, राजस्थान के उद्यान कृषि विभाग ने जहां कृषि परिस्थिति पर्यटन एवं अंतर्राष्ट्रीय पुष्प अनुसंधान केंद्र विकसित करने की योजना बनाई है, वो जगह आपको बतानी है। तो माउंट आबू है वो जगह, जोबनेर है, पुष्कर है या अजमेर है। पैंतालीसवें प्रश्न का सही उत्तर बताइए साथियों। प्रश्न नंबर पैंतालीस का आंसर देख लेते हैं। देखो राजस्थान के उद्यान कृषि विभाग ने जहां कृषि पारिस्थितिकी पर्यटन एवं अंतर्राष्ट्रीय पुष्प अनुसंधान केंद्र विकसित करने की योजना बनाई है, वो जगह है अजमेर। कहाँ साथियों? अजमेर। विकल्प नंबर पैंतालीसवें प्रश्न में अजमेर, सॉरी यहाँ पुष्कर भी दे रखा है ना, तो फिर हम पुष्कर को सही करेंगे, क्योंकि अगर पुष्कर नहीं दे रखा होता तो फिर हम अजमेर को सही करते हैं ना। तो फिर इस वजह से आपके जो तीसरा विकल्प है पुष्कर, ये आपके पैंतालीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। पुष्कर नहीं होता तो फिर हम अजमेर को सही करते साथियों। लेकिन आपको ये बताना था कि भाई कहाँ बनाई ये गई है ये योजना, तो यहाँ पर पर्सनली पुष्कर दे रखा था, इसलिए इसका चौथा विकल्प नहीं बल्कि तीसरा विकल्प पैंतालीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे मित्रों प्रश्न नंबर छियालीस की तरफ। छियालीसवां प्रश्न है, निम्न को सुमेलित कीजिए। देखिए सुमेलित करना है आपको, एक तरफ पार्क है और एक तरफ जिले हैं। देखो स्टोन पार्क, बायोटेक्नोलॉजी पार्क, सूचना तकनीक पार्क और जापानीज पार्क। एक तरफ है नीमराना अलवर, दूसरी तरफ है जयपुर जोधपुर कोटा उदयपुर, तीसरा है सीतापुरा जयपुर और चौथा है धौलपुर करौली। अब इनको आपको सुमेलित करना है और फिर आपको यहाँ पर इसका चयन करना है साथियों कि प्रश्न नंबर छियालीसवें में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। तो भाई देखो प्रश्न नंबर छियालीस का आंसर देखें तो आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा। भाई स्टोन पार्क कहाँ पर स्थित है? धौलपुर करौली में स्थित है। फिर जो बायोटेक्नोलॉजी पार्क है साथियों ये सीतापुरा जयपुर में स्थित है। फिर आपके जो सूचना तकनीकी पार्क है ये कहाँ पर स्थित है? जयपुर जोधपुर कोटा उदयपुर में स्थित है। और जो जापानीज पार्क है ये कहाँ पर स्थित है? नीमराना अलवर में। तो मतलब ए में कितना आएगा? चार आएगा। बी में कितना आएगा साथियों आपके? बी में आएगा यहाँ पर बी में तीन, सी में दो और डी में एक। मतलब पहला ही विकल्प आपके प्रश्न नंबर 46 का सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे 47 की तरफ। तो चलिए सैंतालीसवां प्रश्न देख लेंगे। आपके प्रश्न नंबर 47 है, राजस्थान का पहला स्पाइस पार्क कहाँ स्थापित किया गया? कोटा में, जोधपुर में, जालोर में और नागौर में। तो राजस्थान का पहला स्पाइस पार्क जहां पर स्थापित किया गया है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 47 में करना है। और मित्रों 47 का आंसर देख लेते हैं। आपके विकल्प नंबर जो दो है जोधपुर। कौन से जिले में? जोधपुर जिले में साथियों राजस्थान का पहला स्पाइस पार्क स्थापित किया गया है। तो सेकंड विकल्प आपके 47 का सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 48 की तरफ। देखिएगा प्रश्न नंबर 48 को, इनमें से कौन सा राजस्थान के तेल क्षेत्र का नाम नहीं है? ऐश्वर्या, सरस्वती, लक्ष्मी और रागेश्वरी। तो जो राजस्थान के तेल क्षेत्र का नाम नहीं है उसका चयन आपको 48 में करना है। और मित्रों 48वें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। तो भाई राजस्थान के जो तेल क्षेत्र है ऐश्वर्या भी है, सरस्वती भी है, रागेश्वरी भी है, लेकिन लक्ष्मी ऐसा कोई नाम नहीं है तेल क्षेत्र का। तो तीसरा विकल्प आपके 48वें प्रश्न का सही उत्तर है। मित्रों आप सभी को बता दूं कि जो 99 वाला कोर्स है ऐप पर, उसमें राजस्थान अध्ययन के तीन पार्ट बचे हुए हैं जो आने वाले आपको दो दिनों में तीनों पार्ट पूरे करवाए जाएंगे। अब merathan test रोजाना लिए जा रहे हैं भाई, एक दिन लेवल एक के लिए जाएंगे और दूसरे दिन लेवल दो के, फिर लेवल एक के, फिर लेवल दो के, एक दो एक दो, इस प्रकार से चलते रहेंगे। अब देखिएगा यहाँ पर कुछ जो बच्चे कह रहे हैं कि रेगुलर नहीं हमें तो एसएसटी का रोजाना ही चाहिए, तो रोजाना टेस्ट बन पाना संभव नहीं है। रोजाना सभी के कि लेवल एक का भी रोजाना बना दूं, लेवल दो का भी रोजाना, ऐसा संभव नहीं हो पाता है साथियों। और एक चीज मैं आप सभी को बता दूं कि साथियों जो 99 वाला कोर्स है ये आपके कंप्लीट लगभग हो गया है, लेकिन 149 वाले कोर्स में जिसमें आपको merathan test दिए जा रहे हैं, 190 टेस्ट पहले ही प्रोवाइड करवाए जा चुके हैं। अगर कोर्स अब भी कोई ज्वाइन करता है तो भी उनको ये 190 टेस्ट भी मिलेंगे और merathan test भी मिलेंगे। अब साथियों इसके अलावा भी जो एसएसटी है, एसएसटी वालों का पूरा टॉपिक वाइज कोर्स भी अभी भी चलाया जा रहा है। कल भी मैंने दो टेस्ट एक दिन में डाले थे, दो टेस्ट एक दिन में डाले थे एसएसटी के साथियों। तो इस चीज के लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, पूरा कोर्स करवाया जाएगा एसएसटी का और एसएसटी का merathan test भी साथ में ही करवाया जाएगा। हिंदी का पूरा कोर्स करवा दिया गया है, merathan test साथ में चल रहे हैं। लेवल एक का सब्जेक्ट जो है आपके सामाजिक अध्ययन कंप्लीट होने वाली है, चार पांच दिन में सामाजिक अध्ययन कंप्लीट हो जाएगी। विज्ञान तो यूं मान लो कंप्लीट है आपके, क्योंकि दो तीन टॉपिक और है लेवल एक वालों की कह रहा हूँ। अब आप कहोगे कि सर आपने तो लेवल एक की तो टेस्ट ही सीरीज ही नहीं चलाई ऐप पर, तो मैं आपको बता दूं कि जो लेवल दो का साइंस का जो टेस्ट जो डाला जाता है, साइंस का तेरह चौदह जो टेस्ट हो चुके हैं, उसमें टॉपिक मिलान कर, करके तो देखो तत्व यौगिक मिश्रण आपके नहीं है क्या, आपके भी है। तो वही तो चीजें अलग अलग चीजें क्या, चलो मैं अलग फोल्डर बना दूंगा उसका। चलिए प्रश्न नंबर उनचास की तरफ बढ़ेंगे साथ साथियों। प्रश्न नंबर 49 है आपके, राजस्थान भारत में रिक्त स्थान है जिसकी पूर्ति करनी है का सबसे बड़ा उत्पादक है कच्चा लोहा का, अभ्रक का, प्राकृतिक गैस का और सीसा और जस्ता का।
तो 49 का सही उत्तर बताइए साथियों, प्रश्न नंबर उनचास में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो प्रश्न नंबर उनचास का सही आंसर देख लेते हैं। राजस्थान जो है भारत में, तो दिए गए विकल्पों में से आपको चुनाव करना है। ऐसा नहीं आप कहोगे कि सर इसमें भी बहुत ज्यादा उत्पादन होता है, इसमें सर्वाधिक होता है, वो नहीं, जो विकल्प आपके सामने है उसका चुनाव करना है। और साथियों कच्चा लोहा, अभ्रक और प्राकृतिक गैस में नहीं बल्कि सीसा और जस्ता में दिए गए विकल्पों में से राजस्थान जो है भारत में, भारत में सीसा और जस्ता का सबसे बड़ा उत्पादक है। चौथा विकल्प आपके प्रश्न नंबर 49 का सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 50 की ओर। तो पचासवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर 50 में क्या है आपके, जर्मनी द्वारा पोषित आपनी योजना राजस्थान के किन जिलों में चल रही है? अलवर भरतपुर में, बाड़मेर नागौर में, सिरोही बूंदी में और चूरू हनुमानगढ़ में। तो एक योजना है जो जर्मनी के द्वारा पोषित की, की जा रही है, जिस योजना का नाम क्या है? आपनी योजना। साथियों यह राजस्थान के जिन जिलों में चल रही है उन जिलों का नाम आपको प्रश्न 50 में बताना है। और प्रश्न संख्या 50 का आंसर कौन सा रहेगा आपके? जो विकल्प नंबर चार है चूरू और हनुमानगढ़ जिला। कौन सा जिला मित्रों? चूरू और हनुमानगढ़ जिले में जर्मनी द्वारा पोषित आपनी योजना चल रही है। तो फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न नंबर जो 50 है इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे इक्यानवे प्रश्न की ओर। आपके प्रश्न नंबर 51, इनमें से रचना व रचयिता का कौन सा युग्म गलत है? वीर विनोद, श्यामल दास, बातारी फुलवारी, विजयदान देथा, पीतल और पातल, कन्हैयालाल सेठिया और चेतावनी राज चुंगटिया, सीताराम लालरा। तो इनमें से जो एक तरफ तो रचना है और एक तरफ रचयिता है, मतलब उसके रचनाकार या लेखक के साथियों। अब इनमें से जो युग्म आपको गलत लगता है उसका चयन 51 में करना है। मित्रों वीर विनोद की रचना श्यामलदास के द्वारा की गई, बातारी फुलवारी की रचना विजयदान देथा के द्वारा की गई, पीतल और पातल की रचना कन्हैयालाल सेठिया के द्वारा की गई। लेकिन चेतावनी राज चुंगटिया की रचना सीताराम लालरा ने नहीं की थी, बल्कि किसने की थी? केसरी सिंह बारहट ने। तो प्रश्न नंबर इक्यावन में कौन सा विकल्प सही है साथियों? आपके चौथा विकल्प जो है इक्यावनवें प्रश्न का सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे मित्रों प्रश्न नंबर बावन की ओर। बावनवा प्रश्न देख लेते हैं। देखो बावनवें प्रश्न में दुर्गापुर केसर एक प्रसिद्ध किस्म है, किसकी? धनिया की एक प्रसिद्ध किस्म है, जीरे की प्रसिद्ध किस्म है, तरबूज की प्रसिद्ध किस्म है या केसर की प्रसिद्ध किस्म है? तो यहाँ पर प्रश्न नंबर बावन का सही उत्तर बताइए। दुर्गापुर केसर के बारे में बताया गया है और दुर्गापुर केसर की बात करें तो भाई ये धनिये की नहीं है, जीरे की भी नहीं है और केसर की, यूनी कि दुर्गापुर केसर नाम है तो केसर की किस्म है, बल्कि एक तरबूज की प्रसिद्ध किस्म है। किसकी? तरबूज की। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न नंबर जो बावन है इसका सही उत्तर है साथियों तीसरा विकल्प तरबूज, ठीक है ना। प्रश्न नंबर तिरपन की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री में क्या है आपके? महामंदिर झालरा कहाँ का प्रसिद्ध है? सवाई माधोपुर का, जोधपुर का, कोटा का और आभानेरी का। तो इनमें से जहां का महामंदिर झालरा प्रसिद्ध है उसका चयन आपको 53 में करना है। और मित्रों महामंदिर झालरा जो है ये जोधपुर का प्रसिद्ध है। कहाँ का प्रसिद्ध है? जोधपुर का। 53 में आपके सेकंड विकल्प सही है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 54 की तरफ। तो चलिए चौवनवा प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर चौवन, नेशनल बांस मिशन के अंतर्गत कौन सा जिला शामिल नहीं है? करौली, बांसवाड़ा, जालोर और भीलवाड़ा। तो इनमें से जो जिला नेशनल बांस मिशन के अंतर्गत शामिल नहीं है उस जिले का चयन आपको 54 में करना है। और मित्रों चौवनवें प्रश्न का आंसर देखें तो नेशनल बांस मिशन के अंतर्गत करौली को भी शामिल किया गया है, बांसवाड़ा को भी शामिल किया गया है और भीलवाड़ा को भी शामिल किया गया है, लेकिन जालोर जिले को शामिल नहीं किया गया है। अतः जालोर आपके जो तीसरा विकल्प है आपके 54 का सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 55 की तरफ। तो आपके पचपनवा प्रश्न देख लेंगे। आपके प्रश्न नंबर 55 में क्या है? भोराट का पठार स्थित है कहां पर? कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य, आमेर व नाहरगढ़ के मध्य, जोधपुर व अजमेर के मध्य और दिल्ली व जयपुर के मध्य। तो इनमें से भोराट का पठार जहां पर स्थित है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 55 में करना है। मित्रों भोराट का पठार कई बार मैंने आपको पढ़ा रखा है, कहां पर स्थित है? कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य स्थित है भाई। कहां पर स्थित है ये? कुंभलगढ़ और गोगुंदा के बीच में। विकल्प नंबर आपका एक जो है 55 का सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 56 की तरफ। देखिएगा प्रश्न नंबर 56 है आपके, राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? राजसमंद झील है, जयसमंद झील है, नक्की झील है या पिचोला झील है? तो छप्पनवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं मित्रों। प्रश्न नंबर 56 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील इनमें से जो है वो है जयसमंद झील। कौन सी झील है साथियों? जयसमंद झील है। 56 में आपके सेकंड विकल्प सही उत्तर है। बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 57 की तरफ। साथियों आपके प्रश्न नंबर 57 है, जनसंख्या की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? जोधपुर, जैसलमेर, जयपुर और भरतपुर। तो इनमें से जनसंख्या की दृष्टि से आपको बताना है, किसकी दृष्टि से? जनसंख्या की दृष्टि से। और जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का जो सबसे बड़ा संभाग है वो कौन सा संभाग है? जयपुर संभाग है भाई। जयपुर संभाग में सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है। विकल्प नंबर तीन आपके 57 का सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 58 की तरफ। तो आपके 58 में क्या पूछा गया है? आपके अट्ठावनवां प्रश्न, इनमें से कौन सी विशेषता थार के मरुस्थल से संबंधित नहीं है? यहाँ शुष्क व अर्ध शुष्क जलवायु है, यहाँ रेतीली मिट्टी पाई जाती है, यहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं और यहाँ बालू के स्तूप पाए जाते हैं। तो इनमें से साथियों 58 में सही उत्तर बताइए। 58 में कौन सा विकल्प आपको जो है आपका आंसर लगता है कि भाई ये मरुस, जो थार का मरुस्थल है इससे संबंधित ये विशेषता नहीं है, उसका चयन आपको 58 में करना है। तो भाई ऐसा है, थार के मरुस्थल में शुष्क व अर्धशुष्क जलवायु पाई जाती है, सही है। रेतीली मिट्टी भी पाई जाती है, लेकिन सदाबहार वन थार के मरुस्थल में नहीं पाए जाते हैं। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न नंबर 58 का सही उत्तर है। और यहाँ बालू का स्तूप भी पाए जाते हैं, बालू का स्तूप भी पाए जाते हैं, रेतीली मिट्टी भी पाई जाती है, शुष्क व अर्धशुष्क जलवायु भी पाई जाती है। तो तीसरा विकल्प जो है ये विशेषता थार के मरुस्थल से संबंधित नहीं है 58 में, इसी वजह से तीसरा विकल्प आपका आंसर होगा साथियों। 59 की तरफ बढ़ते हैं। आपके 59 में क्या है? मेवाड़ पुकार है, केसरी सिंह बारहट द्वारा रचित एक शौर्य गाथा है, जयनारायण व्यास द्वारा प्रकाशित मासिक पत्रिका है, मेवाड़ प्रजामंडल का साप्ताहिक अखबार है और मोतीलाल तेजावत द्वारा तैयार एक मांग पत्र जो महाराणा को प्रस्तुत किया गया। तो इनमें से मेवाड़ पुकार आपको बताना है कि भाई मेवाड़ पुकार जो है वो क्या है। तो चलिए 59 को देखेंगे साथियों। आपके 59 में क्या पूछा गया है? मेवाड़ पुकार। और मेवाड़ पुकार जो है ये साथियों मोतीलाल तेजावत द्वारा तैयार एक मांग पत्र है जो महाराणा को प्रस्तुत किया गया था। क्या था ये? मेवाड़ पुकार। तो विकल्प नंबर आपके जो चार है 59 का सही उत्तर है। कितने? 21 सूत्रीय मांगे इसमें तैयार की गई थी। तो आगे बढ़ेंगे मित्रों प्रश्न नंबर 60 की ओर। 59 में फोर्थ विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर 60 को देखेंगे। साठवां प्रश्न है, राजस्थान में ग्रामीण गौरव पथ का पथ योजना का शुभारंभ किस वर्ष किया गया? 2019-20, 2015-16, 2014-15 और 2018-19। तो राजस्थान में ग्रामीण गौरव पथ योजना का शुभारंभ जिस वर्ष किया गया उस वर्ष का चयन आपको साठवें प्रश्न में करना है। और मित्रों साठवें प्रश्न का जो उत्तर है वो आपके विकल्प नंबर तीन सही रहेगा। सन 2014-15 में ग्रामीण गौरव पथ योजना का शुभारंभ राजस्थान में किया गया था। कब किया गया था? 2014-15 में किया गया था। तो थर्ड विकल्प साठवें प्रश्न का सही उत्तर है। इकसठवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। आपके 61 में क्या है? पंचायत समिति का सरकारी पदाधिकारी कहलाता है। ग्राम विकास अधिकारी, जिला विकास अधिकारी, खंड विकास अधिकारी और इनमें से सभी। तो भाई ऐसा है, ग्राम पंचायत का सरकारी जो पदाधिकारी होता है, किसका? ग्राम पंचायत का, वो तो ग्राम विकास अधिकारी कहलाता है। जो जिला परिषद का साथियों, किसका? जिला परिषद का जो सरकारी पदाधिकारी होता है वो जिला विकास अधिकारी। अब खंड विकास अधिकारी जो है ये पंचायत समिति का सरकारी पदाधिकारी होता है। तो पंचायत समिति का सरकारी पदाधिकारी क्या कहलाएगा? खंड विकास अधिकारी कहलाएगा। 61 में आपके थर्ड विकल्प सही रहेगा। 62 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 62 में क्या है देखते हैं। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? मुख्यमंत्री, मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति। तो इनमें से जिसके द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है वो इनमें से कौन है साथियों? बासठवें प्रश्न का आंसर देखें। प्रश्न नंबर बासठ में कौन सा आंसर रहेगा? तो भाई राज्यपाल की जो नियुक्ति है यह राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और राष्ट्रपति ही राज्यपाल को हटा भी सकता है। बासठवें प्रश्न में आपके चौथा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर सिक्सटी थ्री की ओर बढ़ेंगे मित्रों। सिक्सटी थ्री में क्या है देख लेते हैं। तो आपके तिरसठवां प्रश्न है, राजस्थान साहित्य अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई? 1980 में, उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ अड़सठ में और उन्नीस सौ अठहत्तर में। मैंने पहले बोल दिया था ये सारे के सारे क्वेश्चन राजस्थान अध्ययन की किताबों से बनाए गए हैं, जो आपके लिए बेहद ज्यादा उपयोगी साबित है साथियों, बेहद ज्यादा उपयोगी है ये चीजें आपके लिए। और तिरसठवें प्रश्न का आंसर देखें, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान साहित्य अकादमी की स्थापना जो है ये कब की गई थी साथियों? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में कब की गई थी? कब की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। तो सेकंड विकल्प आपके 63 का सही उत्तर है। 64 की तरफ बढ़ेंगे। आपके चौसठवें प्रश्न में क्या है? राजस्थान का प्रथम विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? जयगढ़ में, चित्तौड़ में, बयाना में और विजय मंदिर में। तो राजस्थान का प्रथम विजय स्तंभ पूछा गया है और राजस्थान का जो प्रथम विजय स्तंभ है, अब अगर कोई चित्तौड़ पर चला गया ना तो नॉलेज क्लियर कर लो कि राजस्थान का प्रथम विजय स्तंभ जो है ये बयाना भरतपुर में स्थित है। कहाँ पर? बयाना भरतपुर में। विकल्प नंबर जो आपके तीन है चौसठवें प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है साथियों। प्रश्न नंबर पैंसठ की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए पैंसठवां प्रश्न देखेंगे। आपके पैंसठवां प्रश्न है, थली और गोड़वाड़ी किसकी उपबोलियां है? ढूंढाड़ी की, मारवाड़ी की, मेवाड़ी की और मालवी की। तो थली और गोड़वाड़ी की बात की जा रही है साथियों। थली और गोड़वाड़ी जो है ये जिसकी उपबोलियां हैं वो कौन सी है? मारवाड़ी। मारवाड़ी की उपबोलियां हैं भाई, ये किसकी उपबोलियां हैं? मारवाड़ी की। पैंसठवें प्रश्न में आपके दूसरा विकल्प सही रहेगा साथियों। प्रश्न नंबर छाछठ की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए छाछठवां प्रश्न देखेंगे। राजस्थान साहित्य अकादमी की पत्रिका कौन सी है? कमर मेवाड़ी, जागती जोत, हरावल और मधुमती। तो इनमें से जो पत्रिका किसकी? राजस्थान साहित्य अकादमी की है साथियों। उस पत्रिका का चयन आपको छाछठवें प्रश्न में करना है। और मित्रों छाछठवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो कौन सा विकल्प सही रहेगा? विकल्प नंबर चार सही रहेगा। मधुमती जो है ये राजस्थान साहित्य अकादमी की पत्रिका है। तो फोर्थ विकल्प छाछठवें प्रश्न का उत्तर है। सड़सठवें प्रश्न को देखेंगे साथियों। आपके सड़सठवां प्रश्न है, राजस्थान में धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश करने का श्रेय किस संत को दिया जाता है? पीपा को, धन्ना को, जाम्भोजी को और लालदास जी को। धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश, श्री गणेश मतलब शुरुआत। तो धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश या धार्मिक आंदोलन की शुरुआत करने का श्रेय राजस्थान में जिस संत को दिया जाता है वो इनमें से कौन से संत है साथियों? धन्ना जी। कौन है? धन्ना जी को ही राजस्थान में धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश करने का श्रेय दिया जाता है। सेकंड विकल्प 67 का सही उत्तर है। 68 की ओर बढ़ेंगे साथियों। आपके 68 में है, चार हाथे वाले, चार हाथ वाले लोक देवता के रूप में प्रसिद्ध है गोगा जी, मेहा जी, पाबू जी और कल्ला जी। तो चार हाथ वाले लोक देवता साथियों किसको कहा जाता है चार हाथ वाले लोक देवता? तो चार हाथ वाले लोक देवता कहा जाता है कल्ला जी राठौड़ को। किसको कहा जाता है? कल्ला जी राठौड़ को। विकल्प नंबर जो चार है आपके 68 का सही उत्तर है। 69 की ओर बढ़ेंगे साथियों। आपके उनहत्तरवें प्रश्न में क्या है?
कपिल मुनि कपिल मुनि का मेला कब भरता है? कार्तिक पूर्णिमा को, माघ पूर्णिमा को, आश्विन पूर्णिमा को और ज्येष्ठ पूर्णिमा को। तो इनमें से जब कपिल मुनि का मेला भरता है वो महीना आपको भाई पूर्णिमा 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 चारों में है, लेकिन एक में है कार्तिक, एक में है माघ, एक में है आश्विन और एक में है ज्येष्ठ। तो इनमें से जिस महीने की पूर्णिमा को कपिल मुनि का मेला भरता है उसका चयन आपको 69 में करना और 69 का जो सही उत्तर है वो आपके विकल्प नंबर एक सही है साथियों। कार्तिक पूर्णिमा को कपिल मुनि का मेला भरता है। विकल्प एक आपके उनहत्तरवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर सत्तर की ओर। सत्तरवां प्रश्न देख लेते हैं। राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन आनंद कुमार स्वामी ने राजपूत पेंटिंग्स नामक पुस्तक में प्रस्तुत किया 1916 में, 25 में, 66 में और 1935 में। तो प्रश्न संख्या सत्तर का सही उत्तर बताइए साथियों, सत्तरवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? तो देखो सत्तरवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर सत्तर का जो सही आंसर है, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन किसने किया था? आनंद कुमार गोस्वामी ने। ये भी गोस्वामी क्या, सॉरी, आनंद कुमार स्वामी ने। तो उनकी एक पुस्तक थी राजपूत पेंटिंग्स नाम से एक पुस्तक थी। अब इसमें कब किया गया था? तो इन्होंने भाई किया था 1916 में ये विभाजन। विकल्प नंबर एक आपके सत्तरवें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर इकहत्तर की ओर। साथियों प्रश्न नंबर 71 को देखते हैं। हाल ही में काले हिरण का स्मारक बनाए जाने के कारण कांकनी गांव चर्चा में है, यह किस जिले में स्थित है? बाड़मेर जिले में, चूरू जिले में, जोधपुर जिले में और जयपुर जिले में। तो देखो सीधी बात है कि ये पूछा गया है कि कांकनी गांव कहाँ पर है, ये पूछा गया है। और कांकनी गांव चर्चा में क्यों है? क्योंकि यहाँ पर काले हिरण का स्मारक बनाया गया है। तो साथियों ये जोधपुर जिले में, राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये जोधपुर जिले में स्थित है साथियों। इकहत्तरवें प्रश्न में थर्ड विकल्प सही है। देखो इसी प्रकार के रेगुलर टेस्ट पाने के लिए रोजाना आप इसी प्रकार से टेस्ट ऐप पर प्रोवाइड करवाए जाते हैं, तो आप ऐप को डाउनलोड जरूर करिएगा साथियों। और इस प्रकार के जो टेस्ट है मात्र एक बार फीस ली गई है 149 की एग्जाम तक, और ऐसा नहीं है कि हर महीने फीस नहीं, सिर्फ एक बार फीस दी जाती है। और साथियों ऐप डाउनलोड का जो लिंक है मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप ऐप को डाउनलोड करके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 72 की तरफ। साथियों आपके प्रश्न नंबर 72 है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 29 अगस्त 2022 को राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक 2022 की शुरुआत कहां से की थी? पाल गांव से, जोगासर गांव से, रन रनखार गांव से और खेजड़ली गांव से। तो देखो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा 29 अगस्त 2022 को राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक 2022 की शुरुआत की गई थी। और साथियों ये कहाँ से की गई थी? तो ये पाल गांव, पाल गांव कहाँ पर पड़ता है? जोधपुर में पड़ता है। आपके किस जिले में पड़ता है? जोधपुर जिले में पड़ता है साथियों। यहीं से इन्होंने राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक 2022 की शुरुआत की थी। विकल्प नंबर एक आपके जो है 72 का सही उत्तर होगा साथियों। 73 की ओर बढ़ेंगे तो आपके 73 में क्या है?
कृष्णा पुनिया का संबंध है पेरा भाला फेंक से, डिस्कस थ्रो से, पेरा तीरंदाजी से और हैंडबॉल से। तो इनमें से कृष्णा पुनिया का संबंध जिससे है वो आपको खेल बताना है साथियों 73 में। तो आंसर देखें 73 में मित्रों कृष्णा पुनिया का जो संबंध है ये डिस्कस थ्रो से है। किससे है? डिस्कस थ्रो से है। 73 में आपके सेकंड विकल्प सही है। 74 की तरफ बढ़ेंगे साथियों। 74 में क्या है आपके? अपूर्वी चंदेला का संबंध है निशानेबाज से, पैदल चाल से, नौकायान से और जेवलिन थ्रो से। तो अपूर्वी चंदेला की बात की जा रही है और अपूर्वी चंदेला का जो संबंध है वो इनमें से किससे है? निशानेबाजी से है साथियों। किससे? निशानेबाजी से। विकल्प नंबर एक आपके 74 का सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे मित्रों प्रश्न नंबर 75 की तरफ। साथियों 75 है आपके, हाल ही में भारत पाक के बीच 1971 में लोंगेवाला पोस्ट पर युद्ध के हीरो भैरव सिंह का निधन हो गया। वे राजस्थान के किस जिले में थे? किस जिले से थे? जैसलमेर जिले से, बीकानेर जिले से, जोधपुर जिले से और बाड़मेर जिले से। देखो एक पिक्चर देखी होगी आपने, बॉर्डर। एक पिक्चर है साथियों, बॉर्डर पिक्चर है जिसमें एक किरदार आता है भैरव सिंह का। उस किरदार को सुनील शेट्टी के द्वारा निभाया जाता है। तो वो जो किरदार है साथियों, वो जो आदमी, वो ठीक है ना, वो आदमी क्या, वो जो सैनिक थे भैरव सिंह, उनका निधन हुआ अभी हाल ही में। ये पूछा गया भाई 1971 में जीत को, जीत के वो हीरो थे साथियों। कहाँ पर पोस्टेड थे वो? लोंगेवाला पोस्ट पर। अब उस युद्ध के हीरो थे वो, जीत के हीरो थे भैरव सिंह का, उनका निधन हो गया। अब आपको ये बताना है कि राजस्थान के किस जिले से वो थे। तो 75 का आंसर देखें मित्रों, 75 में जो सही उत्तर है वो आपके तीसरा विकल्प से रहेगा। वो कौन से जिले से थे? जोधपुर जिले से थे। थर्ड विकल्प जो है आपके 75 का सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 76 की तरफ। मित्रों प्रश्न नंबर 76 है आपके, बौद्धिक संपदा संगठन की स्थापना कब हुई? 1947 में, 1950 में, 1967 में और 1986 में। तो इनमें से बौद्धिक संपदा संगठन की स्थापना जब की गई वो सन आपको 76 में बताना है। मित्रों 76 का आंसर देख लेते हैं। आपके जो थर्ड विकल्प है उन्नीस सौ सड़सठ, बिल्कुल उन्नीस सौ सड़सठ में ही बौद्धिक संपदा संगठन की स्थापना की गई थी। विकल्प नंबर तीन आपके 76 का सही उत्तर है। 77 की ओर बढ़ेंगे साथियों। सतहत्तरवां प्रश्न क्या है? सी ए डी, केट का पूरा नाम है कंप्यूटर एंड डिजाइन, कंप्यूटर और design, computer aided design, computer aim design. तो साथियों सी ए डी का पूरा नाम आपको 76 में, 77 में बताना है। और मित्रों सी ए डी, सी से क्या बनता है? कंप्यूटर बनता है, ए से एम नहीं बल्कि एडेड बनता है और डी से बनता है डिजाइन। तो कंप्यूटर एडेड डिजाइन जो है ये सी ए डी का पूरा नाम है। विकल्प नंबर तीन आपके 77 का सही उत्तर है। 78 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 78 में क्या है आपके?
आईसीटी का पूरा नाम क्या है? Information and communication technology, international communication technology, international computer technology और इंफॉर्मेशन एंड कंप्यूटर टेक्नोलॉजी। तो इनमें से आईसीटी, आई से क्या बनता है साथियों? क्या बनता है? आई से इंफॉर्मेशन बनता है। तो तीसरा और दूसरे विकल्प को तो आप यहां से हटा सकते हो। सी से बनता है कम्युनिकेशन, कंप्यूटर नहीं बनता, और टी से बनता है technology, information and communication technology, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी, तकनीकी हिंदी में इसको कहा जाता है। ये आईसीटी का बिल्कुल पूरा नाम है। विकल्प नंबर एक आपके 78 का सही उत्तर है। 79 की ओर बढ़ेंगे साथियों। देखिएगा प्रश्न नंबर 79 को, एनईपी 2020 में किसके द्वारा बुनियादी साक्षरता व संख्या ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन की मांग की गई? एनसीईआरटी के द्वारा, एमएचआरडी के द्वारा, एसआईसीआरटी के द्वारा और एनसी, एनसीटीई के द्वारा। तो 79 का सही उत्तर बताइए मित्रों, प्रश्न नंबर 79 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो एनईपी 2020 में जिसके द्वारा बुनियादी साक्षरता व संख्या ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन की मांग की गई है, वो इनमें से कौन सा है? एमएचआरडी, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। क्या कर दिया गया साथियों? शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। तो 79 में आपके जो विकल्प नंबर दो है एमएचआरडी, ये आपका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे साथियों, प्रश्न संख्या 80 की। देखिएगा प्रश्न नंबर 80 को, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना कौन सी कक्षा के बच्चों के लिए चलाई गई? एक से पांच के बच्चों के लिए, एक से आठ के बच्चों के लिए, एक से दस के बच्चों के लिए और एक से बारह के बच्चों के लिए। तो देखो मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना की बात की जा रही है और मुख्यमंत्री बाल गोपाल जो योजना है ये उच्च प्राथमिक जो विद्यालय है कक्षा एक से लेकर के कक्षा आठ तक प्राथमिक और उच्च प्राथमिक, साथियों कक्षा एक से लेकर के कक्षा आठवीं तक के जो बच्चे हैं इनके लिए मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना चलाई गई, जिसमें सप्ताह में दो दिन बच्चों को मिल्क पाउडर के माध्यम माध्यम से बना हुआ दूध उपलब्ध करवाया जाता है। कब कब? एक तो मंगलवार के दिन उपलब्ध कराया जाता है और एक शुक्रवार के दिन उपलब्ध कराया जाता है। एक से पांचवीं तक के बच्चों के लिए पंद्रह ग्राम मिल्क पाउडर और कक्षा छह से आठवीं तक के बच्चों के लिए बीस ग्राम मिल्क पाउडर से दूध बनाना इसमें होता है साथियों। तो आपके अस्सीवें प्रश्न में कौन सा विकल्प सही रहेगा? विकल्प नंबर दो जो है आपके प्रश्न नंबर अस्सी का बिल्कुल सही उत्तर है साथियों। इक्यासीवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। इक्यासी में क्या है आपके एनईपी 2020 में कब तक उच्च उच्च शिक्षा में ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो को 50% तक बढ़ाए जाने का लक्ष्य है? 2024 तक, 2030 तक, 2035 तक और 2032 तक। 81 का सही उत्तर बताइए। देखो एनईपी 2020 कहती है कि उच्च शिक्षा में ग्रोस एनरोल एनरोलमेंट रेशियो है जो है ये 50% बढ़ जाए, सात पचास प्रतिशत तक बढ़ जाए, ये लक्ष्य रखा गया है 2035 तक। कब तक रखा गया है? 2035 तक रखा गया है। अतः 81 में आपके जो थर्ड विकल्प है आपका सही उत्तर है। 82 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 82 क्या है?
बालिकाओं के लिए निःशुल्क साइकिल वितरण योजना प्रारंभ होने का वर्ष है 2007-8, 2008-9, 2009-10 और 2010-11। तो बालिकाओं के लिए जो निःशुल्क साइकिल वितरण योजना है ये कब प्रारंभ की गई थी साथियों? 2007-8 में बालिकाओं को निःशुल्क साइकिल वितरण योजना प्रारंभ की गई थी। जिन बालिकाओं के घर से थोड़ा दूर विद्यालय है, कक्षा नौवीं से है ये, ठीक है ना, कक्षा नौवीं की बालिकाएं जो हैं वहां से ही ये साइकिलें प्रदान की जाती है। जो थोड़ी जैसे प्राथमिक और उच्च प्राथमिक तो विद्यालय तो बिल्कुल पास पड़ोस में होते हैं, लेकिन 9, 10, 11, 12 इन कक्षाओं में पढ़ने के लिए बालिकाओं को थोड़ा दूर दूर जाना पड़ता था साथियों। तो इस वजह से 2007-8 में इस योजना का आरंभ किया गया था। 82 में आपके जो है विकल्प नंबर 1 सही रहेगा। आगे बढ़ेंगे साथियों 83 की तरफ। देखिएगा प्रश्न नंबर 83 को, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब की गई? 22 जनवरी 2015 को, 22 जनवरी 2016 को, 22 जनवरी 2017 को और 22 जनवरी 2018 को। तो इनमें से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत जब की गई, भाई 22 जनवरी को की गई, लेकिन कौन से सन में की गई? तो मित्रों 83 का जो सही उत्तर है 22 जनवरी 2015 को। कब? 22 जनवरी 2015 को ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत की गई थी। तो विकल्प नंबर एक आपके 83 का सही उत्तर है। 84 की तरफ देखते हैं साथियों। देखिएगा प्रश्न नंबर 84 को, आरटी एक्ट 2009 का सबसे बड़ा अध्याय कौन सा है? अध्याय एक सबसे बड़ा अध्याय है, अध्याय दो सबसे बड़ा अध्याय है, अध्याय तीन सबसे बड़ा अध्याय है, अध्याय चार सबसे बड़ा अध्याय है। तो साथियों आरटी एक्ट 2009 में अगर हम अध्यायों की बात करें कि इनमें से सबसे बड़ा अध्याय कौन सा है, तो मित्रों 84 का आपका जो उत्तर रहेगा, जो अध्याय नंबर चार है, ये आरटी एक्ट 2009 का सबसे बड़ा अध्याय है साथियों। चौथा विकल्प आपके 84 का सही उत्तर है। 85 की तरफ बढ़ते हैं। आपके प्रश्न नंबर पिचासी में क्या है? कौन सा राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना का उद्देश्य नहीं है? जल संरक्षण, वृक्षारोपण, जैव विविधता संरक्षण और बाढ़ नियंत्रण। तो इनमें से जो राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना का उद्देश्य नहीं है उसका चयन आपको 85 में करना है। मित्रों राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना के अंतर्गत जल संरक्षण भी आता है, वृक्षारोपण भी आता है। वृक्षारोपण नए नए वृक्ष लगाना, जल को संरक्षित करना, जल संरक्षण और जैव विविधता संरक्षण भी इसमें आता है, लेकिन बाढ़ नियंत्रण इसमें नहीं आता है। अतः 85 में आपके जो चौथा विकल्प है यह आपका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 86 की तरफ। 85 में आपके फोर्थ विकल्प रहेगा। क्लियर है सभी के? तो चलिए 86 को देख लेते हैं। 86 से आपके कंप्यूटर से कार्य करवाने के लिए दिए जाने वाले निर्देशों को क्या कहा जाता है? हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, कीबोर्ड और माउस। तो भाई कंप्यूटर से हमें कार्य करवाना है, कंप्यूटर से क्या करवाना है? कार्य करवाना है साथियों। उसके लिए हम जो निर्देश देते हैं उनको किस नाम से जानते हैं? तो उसको जाना जाता है साथियों सॉफ्टवेयर के नाम से। किस नाम से जाना जाता है? सॉफ्टवेयर के नाम से। विकल्प नंबर आपका जो दो है 86 का सही उत्तर है। 87 की ओर बढ़ेंगे साथियों। तो चलिए देख लेते हैं प्रश्न नंबर 87।
देखिएगा प्रश्न नंबर 87 है, स्माइल प्रोग्राम से संबंधित असत्य कथन है। स्माइल प्रोग्राम संपूर्ण देश से संबंधित है। स्माइल प्रोग्राम की शुरुआत 13 अप्रैल 2020 से हुई। यह प्रोग्राम तीन चरणों में चला और इस प्रोग्राम की शुरुआत राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद के द्वारा की गई। तो इनमें से जो आपको स्माइल प्रोग्राम से संबंधित असत्य कथन लगता है उस कथन का चयन आपको 87 में करना है साथियों में। हाँ, 87 का आंसर देके तो भाई तीन चरणों में चला, 13 अप्रैल 2020 से शुरुआत हुई और राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद के द्वारा इसकी शुरुआत की गई, लेकिन संपूर्ण देश में नहीं बल्कि स्माइल प्रोग्राम का संबंध जो है राजस्थान से ही है साथियों। अतः 87 में आपके जो विकल्प नंबर एक है ये स्माइल प्रोग्राम से संबंधित एक असत्य कथन है। 87 का विकल्प नंबर एक सही रहेगा। आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 88 की ओर। 88 अट्ठासी प्रश्न देख लेते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर 88 को, शिक्षा दर्शन के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? किसके संबंध में? शिक्षा दर्शन के संबंध में। डीडी राजस्थान चैनल पर प्रसारित होने वाला श्रव्य दृश्य टीवी प्रोग्राम है। शुरुआत 1 जून 2020 को हुई। शिक्षा दर्शन कार्यक्रम कक्षा एक से बारह तक संबंधित है और पहल R R S C R T व नोडल एजेंसी इसकी एम एच आर डी है। तो मित्रों प्रश्न नंबर अट्ठासी का सही उत्तर बताओ, कौन सा विकल्प अट्ठासी प्रश्न में सही रहेगा? देखो शिक्षा दर्शन जो है इसकी शुरुआत एक जून 2020 से हुई थी। डीडी राजस्थान चैनल पर प्रसारित होने वाला श्रव्य दृश्य टीवी प्रोग्राम है, शैक्षिक प्रोग्राम है और इसका संबंध कक्षा एक से बारह तक भी है। लेकिन अगर हम बात करें तो इसकी पहले R S C R T और nodal agency M H R D ये गलत दे रखा है इसमें। चौथा विकल्प 88 का सही उत्तर है मित्रों। 89 की ओर बढ़ेंगे। 89 में क्या पूछा गया है देख लेते हैं। आपके नेवासी प्रश्न है, एनईपी 2020 के अंतर्गत शिक्षा के अधिकार कानून को किस आयु वर्ग से संबंधित किया गया? छह से चौदह, छह से अट्ठारह, तीन से अट्ठारह और जीरो से अट्ठारह। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अनुसार आपको बताना है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 क्या कहती है कि तीन से लेकर के 18 वर्ष तक के जो बच्चे हैं इनको जो है ये शिक्षा के अधिकार कानून के अंतर्गत आ जाएंगे साथियों। तीन से लेकर के पहले छह से चौदह तक था आरटी 2009 में और अब एनईपी 2020 में तीन से अठारह तक रखा गया है। तो आपके 89 में विकल्प नंबर तीन आपके सही रहेगा। चलिए नब्बे नब्बे प्रश्न देखेंगे मित्रों। आपके प्रश्न संख्या 90 में क्या है? सक्षम अभ्यास दृष्टि व जागृति किस कार्यक्रम के अंग है? संबलन अभियान, बालिका शिक्षा में नवाचार, शाला दर्पण और शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम। तो सक्षम अभ्यास दृष्टि और जागृति साथियों ये जिस कार्यक्रम के अंग है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर नब्बे में। और नब्बे जो प्रश्न है इसका आंसर देखें तो सक्षम अभ्यास दृष्टि और जागृति इसका संबंध बालिका शिक्षा में नवाचार से है। किससे है भाई? बालिका शिक्षा में नवाचार से है। नब्बेवें प्रश्न में आपके सेकंड विकल्प बिल्कुल आपका सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर इक्यानवे की तरफ। देखिएगा साथियों प्रश्न नंबर 91 है आपके, दीक्षा से संबंधित असत्य कथन है। पूरा नाम digital infrastructure of of के सॉरी फॉर नॉलेज शेयरिंग।
दूसरा विकल्प है आदर्श वाक्य हमारे छात्र हमारे नायक। तीसरा है लॉन्च इसको 5 सितंबर 2017 को वेंकैया वेंकैया नायडू के द्वारा किया गया। और चौथा विकल्प है इस पोर्टल पर कक्षा एक से लेकर यूजी व पीजी तक का स्टडी मटेरियल उपलब्ध है। तो साथियों प्रश्न नंबर उन्नीस सॉरी प्रश्न नंबर 91 का सही उत्तर बताइए। 91 में इनमें से आपको कौन सा दीक्षा से संबंधित असत्य कथन लगता है? 91 का आंसर देख लेते हैं मित्रों। 91 में जो सही आंसर रहेगा वो आपके विकल्प नंबर दो आपका आंसर रहेगा, क्योंकि ये कह रहा है कि इसका आदर्श वाक्य हमारे छात्र हमारे नायक है, जी नहीं, दीक्षा का आदर्श वाक्य क्या है? हमारे शिक्षक हमारे नायक। तो विकल्प नंबर दो आपके 91 का सही आंसर है। बाकी पहला, तीसरा, चौथा ये तो सत्य कथन है, असत्य कथन कौन सा है? ओनली दूसरा विकल्प साथियों। आगे बढ़ेंगे 92 की तरफ, तो चलिए 92 को देख लेते हैं साथियों। देखिएगा प्रश्न नंबर 92 को, एक छोटे क्षेत्र में फैले नेटवर्क को क्या कहते हैं? L N, M N, W N और इनमें से कोई भी नहीं। तो मैंने बोल रखा है आपके इनमें से कोई नहीं वाला आपका आंसर होता नहीं है। तो एक छोटे क्षेत्र में फैले नेटवर्क को जिस नाम से जाना जाता है वो है L N, local area network कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? लोकल एरिया नेटवर्क कहा जाता है भाई। 92 में आपके पहला विकल्प सही रहेगा मित्रों। 93 की ओर बढ़ते हैं, तो चलिए 93 में क्या है आपके? आरटी एक्ट की धारा 21 के अनुसार विद्यालय प्रबंधन समिति में कितने प्रतिशत महिला सदस्य होगी? 25 प्रतिशत, पचास प्रतिशत, पचपन प्रतिशत और 75 प्रतिशत। देखो आरटी एक्ट की धारा 21, देखो आरटी एक्ट की धारा जो 21 है ये क्या कहती है कि जो विद्यालय प्रबंधन समिति है, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी जिसको शॉर्ट में हम एसएमसी के नाम से जानते हैं, इसमें साथियों कितने प्रतिशत महिला सदस्य होगी? तो भाई इसमें 50 प्रतिशत महिला सदस्य का होना आवश्यक है। विकल्प नंबर दो आपके 93 का सही उत्तर है मित्रों। 94 की तरफ बढ़ेंगे, चलिए देख लेते हैं 94 को। 94 है आपके विद्यालय प्रबंधन समिति के अनुसार इनमें से कौन एसएमसी का सदस्य सचिव होगा? छात्र, अभिभावक, प्रधानाध्यापक और अध्यापक। तो इनमें से विद्यालय प्रबंधन समिति के अनुसार जो एसएमसी का सदस्य सचिव होगा उसका चयन आपको 94 में करना है। और मित्रों 94 का आंसर देख लेते हैं। देखो एसएमसी का सदस्य सचिव प्रधानाध्यापक होता है और एसएमसी का जो अध्यक्ष है ये अभिभावक होते हैं। जो बालकों के जो माता पिता है उनमें से किसी एक का चयन किया जाता है अध्यक्ष में, जबकि सदस्य सचिव कौन होता है? विद्यालय का प्रधानाध्यापक होता है। विकल्प नंबर तीन आपके 94 का सही उत्तर है साथियों। 95 की ओर बढ़ेंगे। आपके 95 में क्या है? असुमेलित का चयन कीजिए। सामाजिक विज्ञान का अध्ययन केंद्र छात्र, सामाजिक विज्ञान विषय का विकास हुआ इंग्लैंड में, सामाजिक ज्ञान विषय वस्तु का विषय वस्तु का है ये ना, विषय वस्तु का केंद्र, सॉरी विषय वस्तु का केंद्र है ये, केंद्र बिंदु विषय मानवीय संबंध और सामाजिक अध्ययन का अध्ययन किया जाता है एकीकृत रूप में। तो इनमें से जो आपको असुमेलित लगता है उसका चयन 95 में करना है साथियों। कौन सा इनमें से असुमेलित है? देखो आंसर देखे, तो 95 में आपका आंसर कौन सा रहेगा? सामाजिक विज्ञान का अध्ययन केंद्र छाती होता है, लेकिन सामाजिक विज्ञान विषय वस्तु का विकास इंग्लैंड में नहीं बल्कि कहाँ पर हुआ था? अमेरिका में हुआ था भाई। कहाँ पर? अमेरिका में। तो विकल्प नंबर दो आपके 95 का सही उत्तर है। बाकी सामाजिक ज्ञान विषय का केंद्र बिंदु किसको मान, केंद्र बिंदु जो विषय है ये मानवीय संबंध है और सामाजिक अध्ययन का जो अध्ययन किया जाता है वो एकीकृत रूप में किया जाता है। तो ओनली दूसरा जो विकल्प है ये सुमेलित है, इस वजह से 95 में आपके सेकंड विकल्प आंसर होगा। 96 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 96 में है आपके, 96 में पूछा गया है सामाजिक अध्ययन ऐतिहासिक तथा सामाजिक संबंधों एवं अंतर संबंधों का अध्ययन है, यह परिभाषा निम्न में से किस समाजशास्त्री की है? क्या परिभाषा दी गई है कि सामाजिक अध्ययन ऐतिहासिक तथा सामाजिक संबंधों एवं अंतर संबंधों का अध्ययन है। तो यह परिभाषा किसने दी है? एमपी मुपात ने, फिर या फिर जेम्स हामिंग ने, या जोटो लिमिक ने, या यूएमए परिषद ने। तो साथियों सामाजिक से संबंधित ये जो परिभाषा दी गई है ये जेम्स होंग हो, जेम्स हामिंग के द्वारा दी गई। किसके द्वारा दी गई है? जेम्स हामिंग के द्वारा दी गई है। अतः 96 में आपके चौथा चौथा क्या सॉरी आपके जो दूसरा विकल्प है यह आपका सही आंसर होगा। 97 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। आपके 97 में क्या है? निम्न में से सामाजिक विज्ञान की नवीन संकल्पना है अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन, मानवीय संबंधों का अध्ययन, सामाजिक प्रथाओं का अध्ययन और तथ्यात्मक सूचनाओं को एकत्र करना। तो इनमें से भाई जो सामाजिक विज्ञान की नवीनतम संकल्पना है उसका चयन आपको 97 में करना है मित्रों। और 97 का जो सही उत्तर है वो कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? जो मानवीय संबंधों का अध्ययन करना दूसरा विकल्प है, ये सामाजिक विज्ञान की सबसे नवीनतम संकल्पना माना जाता है। किसको? मानवीय संबंधों का अध्ययन करना, मानवों के बीच में, मानव के बीच में, एक दूसरे, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के बीच में जो संबंध होते हैं उसका अध्ययन करना ही सामाजिक विज्ञान की सबसे नवीनतम संकल्पना है साथियों। तो ओनली सेकंड विकल्प ही आपके 97 का सही उत्तर है। 98 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 98 में क्या पूछा जा रहा है देख लेते हैं। परियोजना एक समस्या मूलक कार्य है जिसका समाधान प्राकृतिक वातावरण में रहते हुए किया जाता है, यह कथन किसका है? क्या कथन कहा जा रहा है 98 में कि परियोजना क्या है? एक समस्या मूलक कार्य है जिसका समाधान प्राकृतिक वातावरण में रहते हुए किया जाता है। साथियों ये जो कथन कहा गया है किसके द्वारा? किलपेट्रिक, स्टीवेंसन, पार्कर या बेलार्ड, किसके द्वारा कहा गया है ये कथन? 98 का आंसर देखें साथियों। 98 का जो सही उत्तर है वो आपके विकल्प नंबर दो सही रहेगा, स्टीवेंसन के द्वारा ये कथन कहा गया है परियोजना विधि के संबंध में कि परियोजना क्या है, एक समस्या मूलक कार्य और इसका समाधान प्राकृतिक वातावरण में रहते हुए किया जाता है साथियों। तो ओनली सेकंड विकल्प आपके 98 का सही उत्तर है। 99 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। 99 में क्या है देख लेते हैं। आपके 99 है, 99 हुआ प्रश्न है, छात्र संबंधी सूचना एकत्रित करने की अप्रमापीकृत विधि नहीं है। संचय अभिलेख, समाज मिति, व्यक्तिवृत्त अध्ययन और व्यक्तित्व परीक्षण। तो इनमें से अगर हमें छात्र संबंधी सूचनाएं एकत्रित एकत्रित करनी है तो उसकी अप्रमापीकृत विधि नहीं है, मतलब प्रमापीकृत विधि का चयन आपको प्रश्न नंबर 99 में करना है। और साथियों संचय अभिलेख, समाज मिति, व्यक्तिवृत्त अध्ययन, ये सभी अप्रमापीकृत विधियों में आती है, लेकिन व्यक्तित्व परीक्षण जो है ये प्रमापीकृत परीक्षण, प्रमापीकृत विधियों के अंतर्गत आती है। क्या? व्यक्तित्व परीक्षण। अतः आपके 99 में जो चौथा विकल्प है ये आपका आंसर होगा। चलिए सौवें प्रश्न को देखेंगे साथियों। प्रश्न नंबर 100 में क्या है आपके, देख लेते हैं प्रश्न नंबर 100 को। एकीकृत उपागम किस विचारधारा से प्रभावित है? मनोविश्लेषणात्मक, हर्बर्ट की पंचपदीय, व्यवहारवाद और गेस्टाल्टवाद। तो इनमें से जो एकीकृत उपागम है जिस विचारधारा से प्रभावित है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 100 में करना है। और मित्रों एकीकृत उपागम जो है ये गेस्टाल्टवाद से सर्वाधिक प्रभावित है भाई। किससे प्रभावित है? गेस्टाल्टवाद से। सौवें प्रश्न में चौथा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर 101 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 101वां प्रश्न देखेंगे, कौन सा उपागम सरल से जटिल शिक्षण सूत्रों के अनुसार शिक्षण पर जोर देता है? संकेंद्रित उपागम, एकीकृत उपागम, सहसंबंध उपागम और चक्रीय उपागम। तो इनमें से जो उपागम सरल से जटिल शिक्षण सूत्रों के अनुसार शिक्षण पर जोर देता है, बल देता है, उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 101 में करना है। और मित्रों जो उपागम सरल से जटिल शिक्षण सूत्रों के अनुसार कि पहले बच्चों को सरल ज्ञान देना चाहिए और फिर धीरे धीरे जटिल मतलब कठिनता की ओर हमें बढ़ना चाहिए, और ऐसा जो उपागम कहता है ये संकेंद्रित उपागम है भाई। कौन सा उपागम है ये? संकेंद्रित। 101वें प्रश्न में आपके प्रथम विकल्प सही रहेगा साथियों। प्रश्न नंबर 102 की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर 102 को, निम्न में से आधुनिक शिक्षण विधि है पाठ्य पुस्तक विधि, स्रोत विधि, कहानी विधि और व्याख्यान विधि। तो इनमें से जो आधुनिक शिक्षण विधि आपको लगती है उस विधि का चयन आपको प्रश्न नंबर 102 में करना है साथियों। और प्रश्न संख्या 102 में जो सही उत्तर है कौन सा रहेगा? कहानी और व्याख्यान तो आधुनिक नहीं है, ना ही पाठ्य पुस्तक, बल्कि आधुनिक शिक्षण विधि में किसको सम्मिलित किया जाएगा? जो स्रोत विधि है, दिए गए विकल्पों के अनुसार स्रोत विधि यहाँ पर आधुनिक शिक्षण विधि में सम्मिलित होगी साथियों, क्योंकि तीनों तो बिल्कुल परंपरागत है, प्राचीन है। तो विकल्प नंबर 2 ही आपके प्रश्न नंबर 102 का सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे मित्रों प्रश्न नंबर 103 की ओर। प्रश्न नंबर 103 है साथियों आपके ध्वन्यात्मक विधि के प्रतिपादक है माइकल सेमर, मॉरिसन, हर्बर्ट और स्किनर। तो इनमें से जिसके द्वारा ध्वन्यात्मक विधि का प्रतिपादन किया गया है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 103 में करना है। और साथियों 103 का सही आंसर देख लेते हैं। तो ध्वन्यात्मक विधि का प्रतिपादन माइकल सेमर के द्वारा किया गया भाई। किसके द्वारा किया गया? माइकल सेमर के द्वारा किया गया। विकल्प नंबर आपका जो एक है 103वें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 104 की ओर बढ़ेंगे साथियों। एक सौ चौथे प्रश्न में क्या पूछा गया है देखिए प्रश्न नंबर 104 को, अभिव्यक्ति की कुशलताएं किस भाषाई तत्व के साथ जुड़ी है?
सुनना के साथ, बोलना के साथ, पठन करना और सभी। तो 104वें प्रश्न को थोड़ा समझना, समझ के उत्तर देना साथियों, नहीं तो प्रश्न गलत हो जाएगा, माइनस मार्किंग में चले जाओगे आप। अगर हम बात करें अभिव्यक्ति की कुशलताएं सुनने से नहीं जुड़ी होती है, बल्कि किससे जुड़ी होती है साथियों? बोलने से जुड़ी होती है। भाई किससे? पठन में तो हम ग्रहण करते हैं ना, पढ़ पढ़कर तो हम चीजों को ग्रहण करते हैं, तो अभिव्यक्ति तो सिर्फ बोलकर और लिखकर करते हैं। तो विकल्प नंबर दो आपके प्रश्न नंबर 104 का सही आंसर है। प्रश्न नंबर 105 को देख लेंगे साथियों। 105वां प्रश्न है आपके, शिक्षक ने कहा पेन टेबल पर रख दो, भाषा शिक्षण की यह विधि है, द्विभाषी विधि है, अनुकरण विधि है, व्यतिरेकी विधि है और समवाय विधि है। तो शिक्षक ने क्या कहा कि पेन टेबल पर रख दो। तो पेन, पेन एक इंग्लिश का शब्द है, टेबल, टेबल भी इंग्लिश का शब्द है, पर रख दो, पेन टेबल पर रख दो, इस मतलब दो भाषाओं का प्रयोग इसमें किया जा रहा है, अर्थात यह भाषा शिक्षण की द्विभाषी विधि है। कैसी विधि है मित्रों? द्विभाषी विधि है। इसी वजह से प्रश्न नंबर 105 में विकल्प नंबर जो एक है आपके, ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 106 की तरफ। देखिएगा प्रश्न नंबर 106 को, मानसिक विकारग्रस्त बालकों के लिए सर्वश्रेष्ठ विधि है, ड्रेकाली विधि, डाल्टन विधि, बुनियादी शिक्षण विधि और बिनेट का विधि। तो इनमें से मानसिक विकारग्रस्त बालकों के लिए जो सर्वश्रेष्ठ विधि है उस विधि का चयन आपको प्रश्न नंबर 106 में करना है। और मित्रों मानसिक विकारग्रस्त बालकों के लिए कौन सी सर्वश्रेष्ठ विधि होती है? ड्रेकाली विधि। और ड्रेकाली विधि किसके द्वारा दी गई थी? ड्रेकाली के द्वारा। तो बिल्कुल आपके विकल्प नंबर एक प्रश्न नंबर 106 का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 107 की ओर बढ़ेंगे साथियों। मित्रों प्रश्न नंबर 107 है आपके, भाषा शिक्षण में सूत्र प्रणाली प्रयोग में ली जाती है, गद्य शिक्षण में, पद्य शिक्षण में, कहानी शिक्षण में और व्याकरण शिक्षण में। तो इनमें से सूत्र प्रणाली जिसमें प्रयोग ली जाती है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 107 में करना है। और मित्रों सूत्र प्रणाली का प्रयोग गद्य पद्य या कहानी में नहीं किया जाता है, बल्कि सूत्र प्रणाली का प्रयोग व्याकरण शिक्षण में किया जाता है। किसमें किया जाता है? व्याकरण शिक्षण में। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न नंबर 107 का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 108 को देख लेते हैं साथियों। आपके प्रश्न नंबर 108 है, प्रत्यय स्मरण प्रश्नों में सम्मिलित है, सत्य सत्य प्रश्न, वर्गीकरण प्रश्न, रिक्त स्थान प्रश्न और वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो इनमें से प्रत्यय स्मरण प्रश्नों में जिसको सम्मिलित किया जाता है उन प्रश्नों का चयन आपको प्रश्न नंबर 108 में करना है। और मित्रों सत्य असत्य प्रत्याभिज्ञान पर आधारित है, वर्गीकरण प्रत्याभिज्ञान पर आधारित है, लेकिन रिक्त स्थान जो है ये किस पर आधारित है? प्रत्यय स्मरण पर आधारित है और वस्तुनिष्ठ भी प्रत्याभिज्ञान पर आधारित है। तो प्रत्यय स्मरण प्रश्नों में यहाँ पर दिए गए विकल्पों में से रिक्त स्थान को सम्मिलित किया जाता है। अतः आपके प्रश्न नंबर 108 में विकल्प नंबर जो तीन है यह आपका सही उत्तर होगा साथियों। प्रश्न नंबर 109 को देखते हैं। प्रश्न नंबर 109 में क्या है आपके, प्राप्य उद्देश्यों का आधार है शिक्षण कौशलों में परिवर्तन करना, शिक्षण विधियों में परिवर्तन करना, शिक्षण में परिवर्तन या व्यवहार में परिवर्तन। तो देखो प्राप्य उद्देश्य, जिन उद्देश्यों को हम कक्षा कक्ष में प्राप्त करना चाहते हैं उनको ही क्या कहा जाता है साथियों? प्राप्य उद्देश्य कहा जाता है। और प्राप्य उद्देश्यों का जो आधार है वो व्यवहार में परिवर्तन होता है। क्या होता है? व्यवहार में परिवर्तन। प्रश्न नंबर 109 में आपके चौथा विकल्प सही है साथियों। 110वें प्रश्न को देखते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर 110 को इंग्लिश टीचिंग मेथड का प्रश्न है। Unit test is an expression of, रिक्त स्थान है जिसकी आपको पूर्ति करनी है, एवोल्यूशन, नॉर्मेटिव, फॉर्मेटिव, इफेक्टिव और अफेक्टिव। तो 110वें प्रश्न का उत्तर बताइए साथियों। देखो यूनिट टेस्ट की बात की जा रही है, कोई भी इकाई का हम टेस्ट लेते हैं तो हम उसको किसके अंतर्गत, भाई इवोल्यूशन मतलब मूल्यांकन की बात की जा रही है, तो किस मूल्यांकन के अंतर्गत उसको सम्मिलित किया जाता है साथियों? फॉर्मेटिव के, एफए के अंतर्गत उसको रखा जाता है। अतः आपके दूसरा जो विकल्प है प्रश्न संख्या 110 का बिल्कुल सही आंसर है साथियों। इसी प्रकार से रेगुलर टेस्ट सीरीज, ये तो लेवल एक का पेपर है, हालांकि इसके लगभग 105 प्रश्न लेवल दो के लिए भी बेहद उपयोगी, चाहे आपके साइंस हो, चाहे आपके हिंदी हो, चाहे आपके एसएसटी हो, संस्कृत हो, कुछ भी हो, ये 105 तक प्रश्न तो लेवल दो के लिए भी काफी ज्यादा उपयोगी थे, लेकिन अभी लेवल एक के लिए उपयोगी ये चीज चल रही है। और लास्ट में 10 क्वेश्चन और देखने को मिलेंगे सभी के लिए साथियों साइकोलॉजी वाले प्रश्न है। तो देखो आज तो मैं लेवल एक का प्रश्न पेपर यहाँ हल करवा रहा हूँ, लेवल दो का भी करवाऊंगा, एसएसटी का भी करवाऊंगा, हिंदी का भी करवाऊंगा। ये सारी चीजें रेगुलर आपको टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करवाई जाएगी 149 वाले कोर्स में। नहीं कोर्स ज्वाइन कर रखा है तो कोर्स को ज्वाइन जरूर करिएगा साथियों। 110वें प्रश्न में आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा? जो सेकंड विकल्प है प्रश्न नंबर 110 का सही आंसर है। एक साथियों प्रश्न नंबर 111 है, who is writer of remedial exercises? F L Below, Yoakum, Simpson, doctor B S Bloom. तो साथियों हु इज राइटर मतलब इनमें से किसके द्वारा लिखित है? रिमेडियल एक्सरसाइज। रिमेडियल एक्सरसाइज यहाँ पर जिसके द्वारा लिखित है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 111 में करना है। और मित्रों रिमेडियल एक्सरसाइज इसमें से एफ एल बिलो के द्वारा लिखी गई है। विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न नंबर 111 का सही आंसर है। 112वें प्रश्न को देख लेते हैं साथियों। प्रश्न नंबर 112 में क्या है? The direct method ignores reading and writing, writing, reading, speaking. तो साथियों इनमें से डायरेक्ट डायरेक्ट मेथड मतलब प्रत्यक्ष विधि की बात की जा रही है भाई। यहाँ पर थोड़ा प्रश्नों को समझने की कोशिश किया करो। और जो प्रत्यक्ष विधि होती है ये किसको इग्नोर करती है? रीडिंग एंड राइटिंग को। विकल्प एक जो है आपके 112वें प्रश्न का सही उत्तर है साथियों। 113वें प्रश्न को देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 113 में क्या है? रिक्त स्थान है is affected by words range, frequency, coverage and teachability. तो साथियों 113वें पृष्ठ में रिक्त स्थान की जगह पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, कौन से विकल्प को आप चुनोगे मित्रों? देखो, range is affected by words, frequency is affected by words, coverage is affected by words और teachability is affected by words. तो साथियों इनमें से जो सही उत्तर है टीचेबिलिटी, जो पढ़ाने की योग्यता होती है यह हमारे शब्दों से बहुत ज्यादा प्रभावित होती है। प्रश्न नंबर 113 में आपके चौथा विकल्प सही है। 114वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। देखिएगा प्रश्न नंबर 114 को, इनमें से किस शब्द में गुण संधि है? सिंदूर में, भारतेंदु, नारीश्वर और लोकेश्वर। तो इनमें से जिसमें आपको गुण संधि लग रही है उस विकल्प का चयन आपको प्रश्न नंबर 114 में करना है। और मित्रों सिंधु प्लस उर्मी दीर्घ संधि, भारत प्लस हिंदू बिल्कुल गुण संधि है ये, नारी प्लस ईश्वर दीर्घ संधि और लोक प्लस ऐश्वर है, ये यहाँ वृद्धि संधि हो रही है। तो ये दीर्घ है, ये गुण है, ये दीर्घ है और ये ठीक है ना भाई, ये दीर्घ है, ये गुण है, ये दीर्घ है और ये वृद्धि है। तो आपको किसका चयन करना था? गुण संधि का चयन करना है। तो आपके प्रश्न नंबर 114 में कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों? आपके विकल्प नंबर 2 आपका सही आंसर होगा प्रश्न नंबर 114 में। अब हम प्रश्न नंबर 115 की ओर बढ़ते हैं। मित्रों प्रश्न नंबर 115 आपके बारह सिंगा शब्द में समास है, बहुव्रीहि, क्रमधारय, द्वंद्व और अव्ययीभाव। तो बारह सिंगा की बात की जा रही है साथियों, बारह सिंगा जो शब्द है इसमें समास का चयन आपको प्रश्न नंबर 115 में करना है। भाई अव्ययीभाव समास तो इसमें है नहीं, बारह सिंगा, बारह सिंग वाला, ठीक है ना, ये एक जानवर का नाम है, तो ये किसी का नाम होता है तो भाई फिर इसमें कौन सा समास रहेगा? बहुव्रीहि समास रहेगा साथियों। विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न नंबर 115 का सही उत्तर है। 116वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। 116वां प्रश्न है आपके, चांदी का ऐनक लगाना का अर्थ है घूस लेकर ही किसी का काम करना, खूब लाभ होना, किसी न किसी प्रकार प्रतिष्ठा बनाए रखना और चौथा विकल्प टाइपिंग मिस्टेक, इनमें से कोई नहीं। चौथा विकल्प क्या है साथियों? इनमें से कोई नहीं। तो देखो चांदी का ऐनक लगाना, चांदी का ऐनक, ऐनक लगाना जो है इसका सही होता है किसी, इसका जो सही अर्थ होता है वो होता है किसी न किसी प्रकार प्रतिष्ठा बनाए रखना। थर्ड विकल्प आपके प्रश्न 116 का सही उत्तर है। कहते हैं ना, देखो चांदी का ऐनक लगा रखा है, किसी न किसी प्रकार वो खुद की प्रतिष्ठा को बनाए रखता है साथियों। तो थर्ड विकल्प 116 में सही है। प्रश्न नंबर 117 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। देखिएगा प्रश्न नंबर 117 को, इनमें से कौन सा क्रिया से भाववाचक का उदाहरण नहीं है? लेन देन, सामीप्य, उड़ान और बनावट। क्रिया से भाववाचक साथियों, बनावट शब्द का निर्माण बनना से हुआ है, बनना क्या क्रिया है? उड़ान शब्द का निर्माण उड़ना से हुआ, उड़ना क्या क्रिया है? समीप और लेन देन, इन दोनों में से आपका कौन सा विकल्प सही रहेगा? तो भाई समीप जो शब्द है, समीप शब्द क्रिया नहीं है, समीप एक अव्यय शब्द है जिससे सामीप्य शब्द भाववाचक संज्ञा बनता है, अतः ये अव्यय से भाववाचक निर्मित है न कि क्रिया से। विकल्प नंबर जो है आपके दो एक सौ सत्रहवें प्रश्न का सही उत्तर है मित्रों। प्रश्न नंबर 118 की ओर बढ़ते हैं। आपके 118वां प्रश्न, इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है? शुद्ध शब्द का आपको प्रश्न नंबर 118 में चयन करना है। विकल्प है कुष्ठ, वसंत, कनिष्ठ और एक्ट। तो इनमें से जो शब्द आपको शुद्ध लगता है, शुद्ध शब्द का चयन, कौन सा शब्द शुद्ध है प्रश्न नंबर 118 में? तो भाई मैं आपको बताऊं, वसंत नहीं होता है, बसंत होता है, यह तो गलत हो गया। अगर हम बात करें एक्ट, एक्ट में बड़ा ए आता है तो ये भी गलत हो गया। अब पहला या तीसरा, तो मित्रों 118वें प्रश्न का जो सही उत्तर है कुष्ठ में बड़ा ठ लगता है और कनिष्ठ बिल्कुल सही है ये। तो प्रश्न नंबर 118 में कौन सा शब्द शुद्ध है? कनिष्ठ शब्द बिल्कुल शुद्ध है। 118वें प्रश्न का थर्ड विकल्प सही है। प्रश्न नंबर 119 की ओर बढ़ेंगे साथियों। पक्षियों, पशुओं और पुष्पों के अपने चित्रांकन के लिए खासतौर पर विख्यात मुगल शैली का चित्रकार था बिशन, मिस्किन, अब्दु इस्मत और मंसूर। तो साथियों पशु पक्षियों और पुष्पों के अपने चित्रांकन के लिए खासतौर पर विख्यात मुगल शैली का जिस चित्रकार का नाम आपको बताना है वो कौन से विकल्प में है? तो भाई पशु पक्षियों, पक्षी है, पशु है, पुष्प है, इनके लिए अपने चित्रांकन, वो खुद चित्रांकन करता था, खासतौर पर इस इन चीजों का चित्रांकन करता था। वो विख्यात मुगल शैली का जो चित्रकार था उसका नाम था मंसूर। क्या नाम था उसका? मंसूर नाम था साथियों। एक सौ उन्नीसवें प्रश्न में चौथा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर 120 की ओर बढ़ेंगे। चलिए 120वां प्रश्न देखेंगे। नीलगिरी, अन्नामलाई व पला, पलानी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय वन कहलाते हैं। मैंग्रोव, शोलास, आर्द्र पर्णपाती और शुष्क पर्णपाती। 120वें प्रश्न का उत्तर बताओ साथियों। प्रश्न नंबर 120 में कौन सा विकल्प सही है? नीलगिरी, अन्नामलाई व पलानी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले जो शीतोष्ण कटिबंधीय वन हैं इनको किस नाम से जाना जाता है? तो भाई इनको शोलास के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? शोलास के नाम से। सेकंड विकल्प आपके प्रश्न नंबर 120 का सही उत्तर है। 121वें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं साथियों। 121 में क्या है आपके? मंगोलिया के दक्षिणी भाग में स्थित मरुस्थल है। नजीव मरुस्थल, गोबी मरुस्थल, थार मरुस्थल और काला मरुस्थल। तो इनमें से जो मरुस्थल मंगोलिया के दक्षिणी भाग में स्थित है उस मरुस्थल का चयन आपको प्रश्न नंबर 121 में करना है। मित्रों 121 का आंसर रहेगा आपके विकल्प नंबर दो, जो गोबी मरुस्थल है ये मंगोलिया के दक्षिणी भाग में स्थित मरुस्थल है। कौन सा? गोबी मरुस्थल। तो विकल्प नंबर दो आपके 121 का सही आंसर है। 122 को देख लेते हैं साथियों। 122 में क्या है? राजस्थान की अर्थव्यवस्था के संदर्भ में राज्य आय संदर्भित करती है। सकल राज्य घरेलू उत्पाद, शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद, सकल राज्य मूल्यवर्धन और शुद्ध राज्य मूल्यवर्धन। तो वह राजस्थान की अर्थव्यवस्था की बात की जा रही है और इसके संदर्भ में जो राज्य आय संदर्भित करती है वो क्या है साथियों? वो है सकल राज्य घरेलू उत्पाद। विकल्प एक आपके 122 का सही उत्तर है। 123 को देख लेते हैं मित्रों। 123 में क्या पूछा जा रहा है?
भौगोलिक विशेषताओं के आधार पर इनमें से कौन सा असंगत है? कांटल, माही नदी के पास प्रतापगढ़ के आसपास का क्षेत्र, छप्पन का मैदान, प्रतापगढ़ व बांसवाड़ा के मध्य का भूभाग, छप्पन गांवों का समूह, बेसरोगढ़ से बिजोलिया तक का पठारी भाग, ऊपर माल और गिरवा लूणी के आसपास का क्षेत्र। तो इनमें से भौगोलिक विशेषताओं के आधार पर जो आपको असंगत लगता है, गलत लगता है, उसका चयन आपको 123 में करना है साथियों। भाई ऐसा है, जो कांटल है माही नदी के पास प्रतापगढ़ के आसपास का क्षेत्र कांटल कहलाता है। छप्पन का मैदान जो है ये प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा के मध्य जो भूभाग है इसी को छप्पन छप्पन गांवों का समूह, इसी को छप्पन का मैदान कहा जाता है। बेसरोगढ़ से बिजोलिया तक का जो पठारी भाग है इसको ऊपरमाल कहा जाता है, लेकिन गिरवा जो है ये लूणी के आसपास का क्षेत्र नहीं कहलाता है। 123 में आपके फोर्थ विकल्प सही रहेगा। 123 में फोर्थ विकल्प सही है। 124 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 124 में क्या है? इनमें से असुमेलित है एसिटिक अम्ल, सिरका, फॉर्मिक अम्ल, चींटी का डंक, साइट्रिक अम्ल, नींबू कुल के फल जैसे संतरा, नींबू आदि और लैक्टिक अम्ल, पालक। तो इनमें से जो आपको असुमेलित लगता है उसका चयन 124 में करना है। मित्रों 124 का आंसर देखें। एसिटिक अम्ल किसमें पाया जाता है? सिरका में। फॉर्मिक अम्ल किसमें पाया जाता है? चींटी के डंक में। साइट्रिक अम्ल किसमें पाया जाता है? नींबू कुल के फूल जो फल है जैसे संतरा है, नींबू, इनमें पाया जाता है। लेकिन लैक्टिक अम्ल पालक में नहीं पाया जाता, ये गलत है। तो 124 में आपके चौथा विकल्प सही है। 125 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 125 में क्या है आपके? मिश्रण के संबंध में सत्य कथन है। मिश्रण का संगठन परिवर्तनीय होता है, मिश्रण उसमें उपस्थित घटकों के गुणधर्मों को दर्शाता है। तत्व या यौगिक केवल मिश्रण बनाने के लिए मिलते हैं किंतु किसी नए यौगिक का निर्माण नहीं करते हैं और मिश्रण क्रिया करके नए यौगिक का निर्माण करता है। तो इनमें से जो भी आपको मिश्रण के संबंध में असत्य लगता है उसका चयन आपको 125 में करना है। देखो जो मिश्रण है, ये मिश्रण का संगठन जो है ये परिवर्तनीय, परिवर्तन इसमें होता है। इसमें उपस्थित घटकों के गुणधर्मों को ये दर्शाता है मिश्रण, और तत्व या यौगिक केवल मिश्रण बनाने के लिए मिलते हैं किंतु नए यौगिक का निर्माण नहीं करते। ये तीनों ही सत्य कथन है। मिश्रण क्रिया करके नए यौगिक का निर्माण नहीं करता, गलत है ये। विकल्प नंबर चार आपके 125 का सही उत्तर है साथियों। 126 को देख लेते हैं। देखिएगा साथियों प्रश्न नंबर 126 को आपके 126वां प्रश्न है। जब जल में साधारण लवण घोला जाता है तो विलयन का गलनांक बढ़ जाता है, विलयन का क्वथनांक बढ़ जाता है, विलयन का क्वथनांक घट जाता है और गलनांक तथा क्वथनांक दोनों कम हो जाते हैं। देखो जल में जब साधारण लवण को घोला जाता है 126, 126 में अगर हम देखें तो साथियों विलयन में जब जल में साधारण लवण घोला जाता है तो विलयन का जो क्वथनांक है ये बढ़ जाता है। 126वें प्रश्न का दूसरा विकल्प आपके सही रहेगा। 127 को देखेंगे। कोशिका सिद्धांत जेकब शालाइडेन ने कब दिया? देखो कोशिका सिद्धांत की बात की जा रही है, ये जेकब शालाइडेन ने शालाइडेन के द्वारा जब दिया गया 1835 में, 36 में, 37 में और 38 में। और साथियों कोशिका सिद्धांत जेकब शालाइडेन के द्वारा जब दिया गया 1838 में दिया गया था भाई। कब दिया गया था? 1838 में दिया गया था। 127 में फोर्थ विकल्प आपका सही है। 128 की ओर बढ़ेंगे साथियों।
समान जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं जब एक निषेचित अंडे का दो खंडों में विभाजन हो तथा दोनों भाग अलग हो जाए, एक शुक्राणु दो अंडाणु का निषेचन करे, दो अंडाणु एक शुक्राणु का निषेचन करे और बिना शुक्राणु के भ्रूण का निषेचन हो। तो देखो आपने देखा होगा समान जुड़वा बच्चे एक साथ पैदा होते हैं, एक जैसी शक्ल होती है, एक जैसी हाइट होती है, एक जैसा कलर होता है, सारी चीजें एक जैसी होती है, पहचान नहीं पाती हो आप। ऐसा क्यों होता है साथियों? तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एक निषेचित अंडे का जब दो खंडों में विभाजन हो तथा दोनों भाग अलग अलग हो जाए तब एक जैसे समान जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं साथियों। विकल्प नंबर आपका एक वन ट्वेंटी एट का सही उत्तर है। 129 की ओर बढ़ेंगे साथियों। देखिएगा मित्रों 129 है आपके इंग्लिश, इंग्लिश ग्रामर का क्वेश्चन है। I have been living in Mumbai for रिक्त स्थान की पूर्ति ईयर्स, मोर द सेवरल और मच। तो इनमें से 129 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो 129 का आंसर देख लेते हैं। 129 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा साथियों? तो देखिए 129 का जो सही उत्तर है वो थर्ड विकल्प आपके सही रहेगा। चलिए 130वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। देखिएगा प्रश्न नंबर 130 को, वी वेयर प्लेइंग फुटबॉल। अब आपको ये बताना है कि ये जो वाक्य है ये किस टेंस का है? तो ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का है, पास्ट इंडिफिनाइट टेंस का है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का है और नॉन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। तो भाई वी वेयर प्लेइंग फुटबॉल ये जो वाक्य है साथियों ये किस टेंस का है? तो ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का है। किसका है? पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का है साथियों। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न नंबर 130 का सही उत्तर है। 131वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे मित्रों। प्रश्न नंबर 131 है, राज वा Raj was asked by me if he want to Jaipur, correct passive voice, मतलब पैसिव वॉइस में आपको इसमें इसको बदलना है। विकल्प है आपके सामने, Raj will be asked by me if he want to Jaipur. Second विकल्प है I ask Raj if he want to Jaipur. Third विकल्प है I ask Raj if he he went to Jaipur. और चौथा विकल्प है I said Raj did he went to Jaipur. साथियों ये पैसिव वॉइस में आपको चेंज करना है 131 में, और 131 का आंसर देखें तो यहाँ पर 131 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो Raj was asked by me if he want to Jaipur, तो इसका जो सही उत्तर है वो विकल्प नंबर दो सही रहेगा। I ask Raj if he want to Jaipur, ये बिल्कुल इसका करेक्ट पैसिव वॉइस बनता है साथियों। 131 में सेकंड विकल्प सही है। 132 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। 132 choose the correct indirect speech. Indirect speech, correct indirect speech का आपको चुनाव करना है। He said to Radha are you a fool.
ये यहाँ पर वाक्य है। अब आपको indirect speech, correct indirect speech का चुनाव करना है। विकल्प है he told Radha is she is a fool, he asked Radha, Radha is she, is she a fool, he asked asked Radha if is she a fool और he asked Radha if she was a fool. तो आपको प्रश्न नंबर 132 में इनडायरेक्ट स्पीच आपको सही कौन सा लग रहा है साथियों? 132वें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। तो 132वें प्रश्न का देखिएगा, ही सेड टू राधा, इसका हो जाता है is asked Radha are you a fool if she was a fool. इसका बिल्कुल चौथा विकल्प एक सौ बत्तीसवें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। प्रश्न नंबर 133 की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर 133 को, choose the correct term fill in the blanks, he is senior to me रिक्त स्थान रिक्त सर्विस। देखो विकल्प है in prospect of, in presence of, of लिखा था, टाइपिंग मिस्टेक हुई है यहाँ पर, है ना, इन रेस्पेक्ट ऑफ और इन क्विस्ट। तो देखो he is senior to me और इसका जो सही उत्तर है साथियों वो आपके तीसरा विकल्प रहेगा, in respect of service. Third विकल्प जो है एक सौ तैंतीसवें प्रश्न का सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 134 की। साथियों प्रश्न नंबर 134 गणित का है आपके। माना कि छह अंकों की न्यूनतम संख्या एक से जिसे चार, छह, दस तथा पंद्रह से भाग देने पर प्रत्येक स्थिति में दो शेष बचता है तो तो, तो संख्या एक्स के अंकों का योग ज्ञात करें। तीन, पांच, चार, छह। प्रश्न को हल करिएगा, वीडियो को रोक लीजिएगा और फिर अपना आंसर चेक करिएगा साथियों, क्योंकि प्रश्न को करने में बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, इसी वजह से मैं इस प्रश्न को हल नहीं कर रहा हूं। अतः आपके प्रश्न नंबर 134 में मैं आपको आंसर बता रहा हूं, आपको वीडियो को रोक करके इसको हल करना है और फिर अपना आंसर चेक करना है। एक सौ चौंतीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके दूसरा विकल्प आपके सही होना चाहिए। ठीक है, प्रश्न नंबर 135 की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए एक सौ पैंतीसवां प्रश्न देखेंगे। राजू ने दस रुपए में अठारह चॉकलेट खरीदी, वह चौदह रुपए में कितनी चॉकलेट बेचे कि उसे छब्बीस प्रतिशत लाभ हो? बीस, तीस, अठारह और सत्रह। क्वेश्चन को करना बिल्कुल आप अभ्यास करोगे तभी चीजें क्लियर होगी साथियों। तो एक सौ पैंतीसवें प्रश्न में वापस मैं कह रहा हूं कि वीडियो को रोकना है, प्रश्न को हल करना है और फिर आंसर चेक करना है। तो मित्रों एक सौ पैंतीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके प्रथम विकल्प अगर आता है तो यह आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न देखेंगे साथियों, प्रश्न नंबर 136। सरल ब्याज से किसी धन में आठ वर्ष में अस्सी प्रतिशत की वृद्धि होती है। देखो धन भी नहीं दे रखा है, दर भी नहीं दे रखी है। चौदह हजार रुपए का तीन वर्ष बाद समान प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज दर से चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? विकल्प है आपके सामने चार हजार छह सौ पैंतीस, चार हजार छह सौ चौंतीस, चार हजार छह सौ और चार हजार छह सौ तियालीस। तो भाई प्रश्न को अच्छी तरह से देख लीजिए, वापस कह रहा हूं आराम से वीडियो को पॉज करके और आप प्रश्न को हल कर दीजिएगा और फिर उसके बाद में अपने प्रश्न का जो है आंसर आपका जो आता है उसका चुनाव आपको एक सौ छत्तीसवें प्रश्न में करना है। तो मित्रों एक सौ छत्तीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके दूसरा विकल्प जो है 4634 जो अगर आपका आंसर आता है तो ये आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर एक सौ सैंतीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। एक सौ सैंतीसवां प्रश्न है। प्रश्न नंबर एक सौ सैंतीस में क्या है? एक बेलन के आधार का क्षेत्रफल 616 वर्ग सेमी तथा ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन कितना होगा? 9240 सेंटीमीटर क्यूब। वो क्या क्यूब है, जैसे सी सेंटीमीटर क्यूब लिखते हैं तो टाइपिंग में नहीं आ पाता, इसलिए मैंने क्यूब लिख दिया। नौ हजार चार सौ दो सौ, नौ हजार चार सौ बीस सेंटीमीटर क्यूब, नौ हजार दो सौ चालीस सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर और नौ हजार चार सौ बीस वर्ग सेंटीमीटर। तो साथियों ये प्रश्न है आपके सामने और प्रश्न को देख करके अच्छे से ये जो चार विकल्प है इनमें से आपको सही आंसर का चयन करना है। तो देखो गणित के प्रश्न है, गणित के प्रश्नों को हल करने में समय भी लगता है, तो इस हिसाब से आप हल करिएगा और अपना आंसर मिलाइएगा। अगर आपका जो आंसर है पहला विकल्प आ जाता है नौ नौ हजार दो सौ चालीस सेंटीमीटर क्यूब, तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा साथियों। एक सौ सैंतीसवें प्रश्न में प्रथम विकल्प सही है। प्रश्न नंबर 138 की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 138 है, एक वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल 1600 वर्ग मीटर है। ये वर्गाकार मैदान है, कितना क्षेत्रफल है? 1600 वर्ग मीटर। इसके चारों ओर ढाई मीटर चौड़ा मार्ग हो तो मार्ग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। 425 वर्ग मीटर, 525 वर्ग मीटर, 625 वर्ग मीटर, 325 वर्ग मीटर। बड़ा इजी क्वेश्चन है, बड़ा आराम से दो मिनट, दो मिनट क्या एक मिनट में प्रश्न का आंसर निकाल सकते हो साथियों। आप तो बहुत इंटेलिजेंट लोग हो। बिल्कुल साथियों, प्रश्न नंबर 138 का आंसर देखिए तो 138 में देखो 1600 वर्ग मीटर इसका क्षेत्रफल है, वर्गाकार मैदान है, मतलब 40 इंटू चालीस, चार चार चौक सोलह। तो अब देख लो आप अपने हिसाब से प्रश्न नंबर 138 का आंसर देखिए तो 138 का आंसर कौन सा आएगा? 425 वर्ग मीटर इसका बिल्कुल सही उत्तर है साथियों। प्रश्न नंबर एक सौ उनचालीस की ओर बढ़ेंगे। एक सौ उनचालीसवां प्रश्न, बहुबुद्धि बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया? थॉर्नडाइक, स्किनर, बिने और हार्वर्ड गार्डनर। तो इनमें से जिसके द्वारा बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया गया है, किसके द्वारा दिया गया है बहुबुद्धि का सिद्धांत? तो हार्वर्ड गार्डनर के द्वारा ही बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया गया है साथियों। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न नंबर एक सौ उनचालीस का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 140 की ओर बढ़ते हैं। चलिए एक सौ चालीसवां प्रश्न देखेंगे। देखिएगा प्रश्न नंबर 140 को, के मैकिकन द्वारा बच्चों पर किए गए अध्ययन के अनुसार जो बच्चे अपने समाज की विभिन्न और बदलती परिस्थितियों के अनुसार व्यवस्थित कर लेते हैं वे जिस वर्ग से संबंधित होते हैं वो प्रत्याहार वर्ग है, अनिश्चित वर्ग है, अनुरूपता वर्ग है और सावधान वर्ग है। तो यह आपको किसके अनुसार बताना है? के मैक किनन के अनुसार आपको बताना है साथियों। और के मैक के मैक किनन ने क्या कहा है कि जो बच्चे अपने समाज की विभिन्न और बदलती परिस्थितियों के के अनुसार अपने अपने को अपने आप को व्यवस्थित कर लेते हैं वो किससे संबंधित होते हैं? तो वो अनुरूपता वर्ग से संबंधित होते हैं। किससे संबंधित होते हैं? अनुरूपता वर्ग से। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न नंबर 140 का सही उत्तर है। 141वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर 141 है आपके, देखिएगा, एक छात्र हिंदी कविता की आलोचनात्मक व्याख्या प्रस्तुत कर लेता है, उसका यह अधिगम व्यवहार के किस अनुक्षेत्र में रखा जा सकता है? संज्ञानात्मक अनुक्षेत्र में रखा जा सकता है, संज्ञानात्मक एवं भावात्मक अनुक्षेत्र में, भावात्मक अनुक्षेत्र अनुक्षेत्र में और भावात्मक एवं मनोगतिक में। देखो, छात्र के द्वारा कविता की आलोचनात्मक व्याख्या प्रस्तुत की जा रही है, आलोचनात्मक मतलब गुण दोष देखे जा रहे हैं, तो ये उसका ज्ञान कहलाएगा जिसको हम संज्ञानात्मक अनुक्षेत्र में सम्मिलित करेंगे। एक सौ इकतालीसवें प्रश्न में प्रथम विकल्प सही है। प्रश्न नंबर एक सौ बयालीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। एक सौ बयालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम का सबसे अच्छा वर्णन करता है? शिक्षक को सुनने के माध्यम से ज्ञान और कौशल प्राप्त करने की प्रक्रिया, मूल संस्मरण के माध्यम से तथ्यों जान तथ्यों जानकर जानकारी प्राप्त करने की प्रक्रिया, पढ़ने और लिखने के लिए जानकारी इकट्ठा करने की प्रक्रिया और अपने विचारों, अनुभवों, अध्ययन इंद्रियों और साझाकरण के माध्यम से ज्ञान, कौशल और निपटान करने की निपटान प्राप्त करने की प्रक्रिया। तो एक सौ बयालीसवें प्रश्न में थोड़ा सोचिएगा, सोच करके उत्तर दीजिएगा साथियों। अगर हम बात करें तो अधिगम का सबसे अच्छा वर्णन जो है वो किसमें किया गया है? चौथे विकल्प में। अपने जो विचार है, अनुभव है, अध्ययन जो हमने किया है, हमारी जो इंद्रियां हैं और साझाकरण के माध्यम से साथियों ज्ञान, कौशल और निपटान प्राप्त करने की प्रक्रिया ही सबसे बेस्ट उदाहरण है किसका? अधिगम का। फोर्थ विकल्प आपके एक सौ बयालीसवें प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न नंबर एक सौ तिरालीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। एक सौ तिरालीसवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर एक सौ तिरालीस, मानसिक क्षमताएं हैं, मेंटल एबिलिटी की बात की जा रही है। ज्ञान एवं कौशल, नॉलेज एंड स्किल्स एक प्रकार का व्यक्तित्व चर है। दी गई प्रकार की एक क्रिया, कौशल अथवा ज्ञान के आवश्यक तत्वों पर निपुणता हासिल करने की क्षमता है और सूचना संसाधन की गति की है। तो इनमें से आपको मानसिक क्षमताएं क्या लगता है कि भाई मानसिक क्षमताएं क्या है? एक सौ तिरालीसवें प्रश्न का उत्तर बताइए मित्रों, प्रश्न नंबर एक सौ तिरालीस में। तो भाई देखो, मानसिक क्षमता एक प्रकार का व्यक्तित्व चर्या सिर्फ ज्ञान और कौशल ही नहीं है, बल्कि दी गई प्रकार दी गई एक प्रकार की क्रिया, कौशल अथवा ज्ञान के आवश्यक तत्वों पर निपुणता हासिल करने की जो क्षमता है, इसी को मानसिक क्षमता के नाम से जाना जाता है। अतः आपके थर्ड विकल्प 143 का सही उत्तर है। 144 की ओर बढ़ेंगे। 144 में क्या है? एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, वह किससे प्रभावित है? पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत से, गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से और वाइगोत्स्की से वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत से। देखो, शिक्षिका है जो अपने छात्रों को विभिन्न प्रकार की जो अधिगम शैली है इनको संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग कर रही है साथियों। तो वो विविधपूर्ण अलग अलग, ठीक है ना, अलग अलग बालकों की बुद्धि अलग अलग होती है। ये अलग अलग प्रकार की बुद्धि किसने बताया? गार्डनर ने अपने बहुबुद्धि सिद्धांत में। इसी वजह से आपके एक सौ चौवालीसवें प्रश्न में थर्ड विकल्प आपका सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 145 की ओर बढ़ेंगे साथियों। साथियों प्रश्न नंबर 145 है आपके, फ्रायड के अनुसार इदम अहम व परम अहम के बीच जब सामंजस्य स्थापित नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ये होने वाला तनाव कहलाता है दबाव, द्वंद्व, दुश्चिंता और भग्नाशा। प्रश्न नंबर 145 का सही उत्तर बताइए। मित्रों 145वें प्रश्न का सही आंसर देखें तो देखो फ्रायड ने जो इदम अहम और परअहम बताया है, इसके बीच में जब सामंजस्य स्थापित नहीं होता है तो इस स्थिति में जो तनाव उत्पन्न होता है उसको हम किस नाम से जानते हैं? द्वंद्व के नाम से जानते हैं। विकल्प नंबर दो आपके प्रश्न नंबर 145 का सही उत्तर है। एक सौ छियालीसवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। देखिएगा प्रश्न नंबर 146 को, समायोजन से संबंधित परिभाषा है। समायोजन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने एवं अपने वातावरण के बीच संतुलन स्थापित, संतुलन के बीच संतुलित संबंध बनाए रखने के लिए व्यवहार में परिवर्तन करता है। ये जो कथन कहा गया है किस विद्वान के द्वारा कहा गया है? स्किनर, एडलर, गेट्स और लाडेल। तो साथियों प्रश्न नंबर 146 का सही उत्तर बताइए। प्रश्न नंबर 146 का आंसर बताएं। अगर हम देखें तो समायोजन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने एवं अपने वातावरण के बीच संतुलन, संतुलित संबंध बनाए रखने के लिए साथियों व्यवहार में परिवर्तन करता है। ये जो कथन कहा गया है किसके द्वारा कहा गया है? गेट्स वैन्य के द्वारा कहा गया है। थर्ड विकल्प आपके एक सौ छियालीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर एक सौ सैंतालीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे? पियाजे के अनुसार वातावरण में परिवर्तन तथा स्थिरता दोनों को पहचानने एवं समझने की क्षमता को कहा जाता है। अनुकूलन, संज्ञानात्मक संरचना, मानसिक संक्रिया और संरक्षण। तो एक सौ सैंतालीसवें प्रश्न का सही उत्तर बताइए साथियों। पियाजे ने क्या कहा? वातावरण में परिवर्तन तथा स्थिरता दोनों को पहचानना और समझना, ऐसी क्षमता को हम जिस नाम से जानते हैं उसको क्या कहा जाता है? संरक्षण कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसको? संरक्षण। एक सौ सैंतालीसवें प्रश्न में चौथा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर 148 की ओर बढ़ेंगे साथियों। एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न है आपके, विकास के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? विकास के प्रत्येक चरण में खतरा है, विकास उत्तेजना द्वारा सहायता युक्त नहीं है, सांस्कृतिक परिवर्तन के द्वारा विकास प्रभावित है और विकास की प्रत्येक अवस्था में विशिष्ट व्यवहार होता है। तो विकास के संदर्भ में जो कथन आपको गलत लगता है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 148 में करना है। देखो विकास के प्रत्येक चरण में अपने खतरे भी होते हैं, सांस्कृतिक परिवर्तन के द्वारा विकास प्रभावित भी होता है और विकास की प्रत्येक अवस्था में विशिष्ट व्यवहार भी होता है, लेकिन विकास उत्तेजना द्वारा सहायता युक्त नहीं है, ये कथन क्या है? गलत है विकास के संदर्भ में। अतः एक सौ अड़तालीसवें प्रश्न में आपके सेकंड विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर एक सौ उनचास की ओर बढ़ेंगे। आपके एक सौ उनचासवां प्रश्न है,
जिस किसी शील गुण की प्रधानता होती है तथा जिससे व्यक्ति के लगभग संपूर्ण व्यवहार की व्याख्या हो सकती है को कहा जाता है। केंद्रीय शील गुण, कार्डिनल शील गुण, गौण शील गुण और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कोई नहीं को तो आप विकल्प से हटा सकते हो। मित्रों अभी तक भी ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, साढ़े आठ हजार से अधिक ज़्यादा जो स्टूडेंट है इन्होंने ऐप को डाउनलोड करके और बिल्कुल अपनी तैयारी को सही तरीके से कर रहे हैं। रेगुलर टेस्ट सीरीज 150 प्रश्नों वाली जो टेस्ट सीरीज है ये यहाँ पर या तो लेवल एक को मिलेगी या लेवल दो को मिलेगी, लेकिन रोजाना मिलेगी, ठीक है ना। लेवल एक को एक दिन, लेवल दो को दूसरे दिन। तो ये जो टेस्ट सीरीज का पूरा उपयोग किया जा रहा है, और अगर आपने अभी तक भी टेस्ट सीरीज को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कीजिएगा। 190 तो पिछले टेस्ट मिलेंगे और रेगुलर जो आपको पांच टेस्ट अभी तक मैराथन जो टेस्ट है लेवल एक के लिए अपलोड किए जा चुके हैं ये भी आपको मिलेंगे, आने वाले टेस्ट भी मिलेंगे, लेवल दो के टेस्ट भी मिलेंगे साथियों आपको। तो प्रश्न नंबर एक सौ उनचास का आंसर देखें तो इनको कार्डिनल शील गुण कहा जाता है। विकल्प नंबर जो दो है आपके एक सौ उनचास में सही है। प्रश्न नंबर 150 आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। अंतिम और एक सौ पचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी व्यक्तित्व की विशेषताएं हैं? प्रत्येक व्यक्ति का व्यक्तित्व अद्वितीय है, अद्वितीय, टाइपिंग मिस्टेक हुई है थोड़ी सी यहाँ। व्यक्तित्व एवं संयुक्त पूर्ण के रूप में कार्य करता है, व्यक्तित्व एक संयुक्त पूर्ण के रूप में कार्य करता है और व्यक्तित्व स्थिर है, गतिशील नहीं। अब आप ये दो जो तीन कथन है, अब आप विकल्प को चुनेगा, एक व दो सही है, एक दो तीन सही है, दो तीन सही है और एक व तीन सही है। तो साथियों ये कथन देखिएगा एक बार, कथनों को देख करके आप सही आंसर का चुनाव करिएगा। देखो प्रत्येक व्यक्ति का जो व्यक्तित्व है ये अद्वितीय होता है, बिल्कुल सही कथन है ये। तो मतलब एक व दो तो सही है, मतलब एक दो क्या सॉरी एक व तो एक तो सही है, दो सही है, एक नहीं है, उसको उससे हमें कुछ मतलब नहीं है। जो दूसरा विकल्प कह रहा है व्यक्तित्व एक संयुक्त पूर्ण रूप में कार्य करता है, ये भी सही है, तो पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, लेकिन तीसरा क्या है व्यक्तित्व स्थिर है गतिशील नहीं, तो व्यक्तित्व गतिशील है, तीसरा गलत हो जाता है साथियों। तो तीसरा गलत हो जाता है, तो एक दो तीन सही है, ये गलत है, फिर दो तीन सही है, ये भी गलत है, एक तीन सही है, ये भी गलत है। मतलब एक सौ पचासवें प्रश्न में आपकी कौन सा विकल्प सही रहेगा? विकल्प नंबर जो आपके एक है, पहला विकल्प आपके प्रश्न नंबर 150 का सही आंसर है। तो ये आपके कंप्लीट होता है आज का मैराथन 150 प्रश्न का टेस्ट। कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए, ईमानदारी से बताइए। 150 प्रश्नों में से माइनस मार्किंग करने के बाद कितने प्रश्नों को आपने सही किया है साथियों, बिल्कुल ईमानदारी से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा।